हरे कृष्णा। तो आप सभी दर्शकों का एक बार फिर से स्वागत है आपके मनपसंद कार्यक्रम में और हमारे भी मनपसंद कार्यक्रम में, जिसका नाम है एक मुलाकात कृष्ण भक्त के साथ। यहाँ पे ऐसी ऐसी विभूतियाँ आती हैं जो जिनने अपने जीवन में अपने संघर्षों से सीखा है और सफलता के पायदानों को चढ़कर आज वो जो भी स्तर पर है वहां पर अपना भी जीवन सफल बनाया है और बाकी लोगों के जीवन में एक सफलतापूर्वक एक सकारात्मक ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए वो सक्षम है। तो ऐसे ही आज एक विभूति हमारे साथ है, तो उनके पास जाने से पहले उनका छोटा सा परिचय। उनका नाम है Kartikeya Das. तो वैसे तो उनके बारे में जितनी प्रशंसा करूँ उतनी कम है और खासकर युवाओं के लिए बहुत प्रेरणा का स्रोत है, क्योंकि वो जिस फील्ड से आ रहे हैं, जिस तरीके से उन्होंने अपने जीवन में जो अहम कदम उठाए हैं, वो अगर आप सुनेंगे तो आप थोड़े से हिल जाएंगे, क्योंकि आज हम सब जिसके पीछे पागल हैं वो चीज़ों को उन्होंने छोड़ा है। जी हाँ, वो Student of the Year रह चुके हैं, वो पर्सनालिटी ऑफ the year रह चुके हैं और बहुत सारे ऐसे ऐसे कार्य वो कर चुके हैं जहां पर उनके पास एक ग्लैमरस, एक फेमस, एक लाइफस्टाइल हो सकती थी, पर उन्होंने अपने अंतरात्मा की आवाज़ सुनी। तो Kartikeya Das जी का जन्म Karnataka में हुआ, middle-class family में थे, लेकिन एजुकेटेड शिक्षित फैमिली से बहुत अच्छे संस्कार मिले और तभी से आध्यात्मिक जीवन का बीजारोपण उनके हृदय में हुआ। उसके बाद वो 2011 में लगभग जब ने ग्रेजुएशन कर रहे थे तो वो M.Tech और B.Tech की पढ़ाई उन्होंने की है BITS Pilani कॉलेज से, University में भी टॉप अप रहे हैं, टॉप रहे हैं और उनका जो पढ़ाई के प्रति जो रुचि थी वो उन्हें एक बात सुनिश्चित कर दी थी उन्होंने कि वो शैक्षणिक दृष्टि से बहुत ज़्यादा उन्नत हो सकते हैं। तो 2011 में वो कुछ भक्तों के साथ जुड़े और तब से कृष्ण तत्व को जाना और उसके बाद उसके अंतरात्मा की जो आवाज़ है वो सुनते चले गए और कृष्ण भक्ति में ऐसे निमग्न होते गए कि एक के बाद एक उनकी सेवाओं का स्वीकार करते गए और 2016 में वो उन्होंने अपनी पढ़ाई पूरी की और लगभग 2018 में वो अंतर्राष्ट्रीय कृष्ण भावनामृत संघ के अंतर्गत स्थापित बेंगलोर के मंदिर में फुल टाइम ब्रह्मचारी यानी पूर्ण जीवन उन्होंने अपना समर्पित किया। और उसके बाद जो सेवा की एक श्रृंखला जो शुरू हुई वो आज तक नहीं रुकी और दिन ब दिन उनकी सेवाएं बढ़ती जा रही हैं, जिसमें युवाओं को प्रचार करना, कॉर्पोरेट सेमिनार्स करना, उन्होंने मोबाइल ऐप भी निकाला गीता श्लोक डे, फिर वहां पर भगवत गीता के सेशंस लेते हैं और भगवत गीता और भागवतम के आधार पर बहुत सारे लोगों को ऐसे ऐसे सूत्र, ऐसे ऐसे मूल्य सिखाते हैं जिनके आधार पर व्यक्ति अपने जीवन में, व्यवहारू जीवन में उनका उपयोग कर सकता है और आध्यात्मिक उन्नति भी कर सकता है। तो ये उनकी प्रतिष्ठा भी रही है, उनकी उपलब्धि भी रही है और जो भी भगवान ने उनको दिया है एक बड़ा सेक्रीफाइस करके, एक बहुत बड़ा त्याग कर कर वो अपने आप को पूर्ण रूप से भगवान की सेवा में समर्पित कर चुके हैं। तो आइए जानते हैं उनके जीवन के संघर्ष और सफलता की कहानी और लेते हैं उनसे इंस्पिरेशन, क्योंकि हमारे लिए यही एक प्रेरणा का स्रोत है कि उनके जीवन से हम कुछ ऐसा सीख सके ताकि हम अपने जीवन में भी प्रफुल्लित रह सके, आनंदित रह सके और अपने भौतिक जीवन को मनाते हुए साथ साथ में आध्यात्मिक उन्नति कर सके। तो बहुत प्रेम से, आदर सत्कार से उनके आ, उनका स्वागत करेंगे Kartikeya Das जी का हमारे इस कार्यक्रम में एक मुलाकात कृष्ण भक्त के साथ। हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा, हरे कृष्णा जिगर जी।
हरे कृष्णा प्रभु, बहुत बहुत धन्यवाद। जिस प्रकार से मैंने आपका परिचय पत्र पढ़ा है तो मुझे ऐसा लगा था कि अगर आप <laughs> अंतर्राष्ट्रीय कृष्ण भावनामृत संघ में ब्रह्मचारी नहीं होते तो आप कहीं पे रोल मॉडल होते, मतलब कहीं पे ऐसे व्यक्ति होते जिनके लिए ऑटोग्राफ लेने के लिए लाइन लगानी पड़ती। <laughs> तो बहुत बहुत आनंद हुआ प्रभु देखकर, और बहुत बहुत धन्यवाद हमारे कार्यक्रम के लिए समय निकालने के लिए, क्योंकि जिस तरीके से आपने आपका <coughs> वर्णन देखा है, बहुत सारी सेवाओं में संलग्न रहते हैं, बट फिर भी एक सेवा के रूप में आपने हमारे आमंत्रण को स्वीकार किया और हमसे जुड़ने के लिए तैयार हुए।
हरे कृष्ण।
बहुत बहुत धन्यवाद प्रभु।
ये तो मेरा भाग्य है कि Hare Krsna TV के दर्शकों का मैं कुछ सेवा कर पाऊँगा इस शो के द्वारा। Thank you very much, thank you.
Hare Krishna. प्रभु जी, थोड़ा सा जानना चाहूंगा कि हर व्यक्ति के जीवन में एक ऐसा पल होता है, एक ऐसा पड़ाव होता है जहां पर हर उम्र का व्यक्ति उस पल में, उस पड़ाव में वापस जाना चाहता है, और वो होता है हमारा बाल्यकाल, जहां पर ना ही हमारे भौतिक जीवन की जो चिंताएं हैं, जो, जो मर्यादाएं हैं, वो कुछ हमें लागू नहीं होता है और हमारा अपना एक जीवन होता है। तो जानना चाहूंगा दर्शकों के लिए कि कैसा था आपका बाल्यकाल, बाल्यकाल कौन-कौन था परिवार में और आपका लालन पालन कैसे और कहाँ हुआ?
ओके, तो मेरा जन्म तो Karnataka में हुआ था और उसके बाद right from the age of 1 मेरे माता-पिता तो वहाँ सेटल हुए थे Mumbai में, तो वहीं मेरा school, कॉलेज, इंजीनियरिंग ये सब हुआ।
जी।
तो एक चीज़ है कि अ, जो मेरे पेरेंट्स हैं, माता-पिता दोनों एजुकेटेड हैं और राइट फ्रॉम चाइल्डहुड बाल्यकाल से ही उन्होंने बहुत सारी अच्छी-अच्छी चीज़ें सिखाई। एक चीज़ तो मैं अभी भी याद करता हूँ और अपनी माँ को thank करता हूँ, धन्यवाद करता हूँ कि दूसरी कक्षा से ही उन्होंने मुझे डेटी वर्शिप सिखाया, अर्चा विग्रह की आराधना करना।
जी।
और ऐसे कंडीशन रखती थी मेरी माँ कि <clears throat> अगर तुम पूजा नहीं करोगे तो खेलने नहीं जाओगे। कई बार तो मैं ऐसे रो देता था, नहीं नहीं मुझे नहीं करना है, ना मुझे नहीं करना है, मुझे खेलने दो।
<laughs>
बट बोलती नहीं नहीं करके जाओ, करके जाओ। और अभी मैं जब सोचता हूँ कि how much helpful it was. और ऐसे कई स्तोत्र थे जो मेरी माँ रिसाइट करती थी, चैंट करती थी और बिना मेमोराइज़ किए वो ऑटोमेटिकली मुझे याद होता था, क्योंकि वहीं बैठ के पढ़ाई करते थे, वहीं पूजा रूम था और वहीं माँ पूजा करती थी और वो सारे प्रार्थनाएं करती थी।
हुँ।
और बचपन से ही मैं हाइपर एक्टिव हूँ। <laughs> स्कूल डेज, कॉलेज डेज, हमेशा क्लास रिप्रेजेंटेटिव, मॉनिटर और बच्चों की बहुत पिटाई करता था मैं।
<laughs>
<laughs> ऐसे तो कई बार हुआ था कि <clears throat> बाकी बच्चों के माता-पिता आके मेरे माता-पिता से लड़ देते थे और कहते थे कि देखो आपका बच्चा क्या कर रहा है स्कूल में।
<laughs> <laughs>
लेकिन उसके साथ-साथ ये कंपटीशन, वो कंपटीशन, ड्राइंग, डांस और, और घर पे एक चीज़ था कि हाँ तुम्हें फर्स्ट आना है क्लास में, तो बस फिर पढ़ाई करते थे और थोड़ा बहुत नंबर आ जाता था, फर्स्ट आ जाते थे, बस यही।
हुँ।
<laughs> So this is how my childhood was, you know, by the mercy of my parents. बहुत सारी अच्छी चीज़ें सिखाई उन्होंने। आध्यात्मिक जीवन में जो चाहिए, जो सीड कहते हैं ना, बीज, वो उन्होंने बोया। This is what I would say and that's how it proceeded.
जी, जी। जी, बहुत जानकर खुशी होती है प्रभु, क्योंकि आजकल हम जो समाज में जीते हैं वहाँ पर हर माता-पिता ये चाहते हैं कि हमारा बेटा हर क्षेत्र में अ, अव्वल रहे, आगे बढ़े और अच्छी-अच्छी चीज़ों को सीखे और उससे उससे बहुत सारे धन की भी प्राप्ति हो, प्रशंसा भी मिले, तो हर माता-पिता ये चाहते हैं। तो जैसे आपसे जानना चाहूँगा कि कहीं कभी ऐसा होता है जैसे आपके घर में भी आपको संस्कार मिले, डीटी वर्शिप का बताया गया या आध्यात्मिक आपको ज्ञान दिया गया, तो कभी-कभी बचपने में हो सकता है कि तत्व की दृष्टि से उतना इंक्लिनेशन ना हो नेटिव वर्शिप के लिए या आध्यात्मिक जीवन के लिए, बट कहीं आपको लगता है कि कहीं ना कहीं औपचारिकता रूप से भी आजकल के जो माता-पिता है उनको बच्चों को ये आध्यात्मिक ज्ञान देना चाहिए, भले उसकी रुचि हो या ना हो, कहीं आपको लगता है ऐसा?
हाँ, बट ऑब्वियस, क्योंकि एक चीज़ ऐसे शास्त्रों में भी लिखा है <clears throat> और प्रहलाद महाराज जी भी कहते हैं, कौमारम आचरित प्राज्ञ हो। बहुत सुंदर श्लोक है ये सत, सातवें स्कंद में। तो प्रहलाद महाराज जी कहते हैं कि पांचवें पांच वर्ष से ही चालू हो जाना चाहिए भक्ति का मार्ग। और पांच वर्ष की उम्र में तो खुद से तो कर नहीं सकता बच्चा, तो माता पिता जो है अगर वो संस्कार देंगे भक्ति का, देन ऑटोमेटिकली बच्चा वो सीख जाएगा। अभी भी हम देखते हैं जैसे हर कोई बच्चा मूवी देख रहा है या माता पिता देख रहे हैं और वो देखने लगता है, तो ऐसे बोलने की जरूरत नहीं पड़ती कि ये गाना याद कर लो या डायलॉग याद कर लो, ऑटोमेटिकली याद हो जाता है।
हुँ।
और शायद कहने भी लगते हैं, गाने भी लगते हैं।
हुँ।
अगर घर में भक्ति का माहौल है, अगर माता पिता भक्ति कर रहे हैं, तो ऑटोमेटिकली बच्चा भी सीख जाता है। विदाउट एनी एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस बच्चा सीख जाता है, देखते ही, देखकर, सुनकर। लेकिन आजकल देखते हैं कि बहुत मुश्किल हो जाता है, माता पिता दोनों वर्किंग है तो फिर बहुत बिजी हो जाते हैं। लेकिन ये जो विटामिन जो होता है लाइफ का, भक्ति का विटामिन, ये समहाउ मिस कर जाते हैं। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। This vitamin is very very important. बाकी सारी चीज तो कर देते हैं, स्कूल में लाखों लाखों फीस भर देते हैं, ये कंपटीशन, वो क्लासेस, सब कुछ, लेकिन ये जो इंपॉर्टेंट विटामिन है भक्ति का, जो एक्चुअली पूरे लाइफ में हेल्प करेगा, वो मिस कर देते हैं। So yes, as you rightly said, it is needed, it is required, very much required.
hmm, hmm.
भले वो औपचारिकता के नाम पे क्यों ना हो, it should be done. Yes.
Yes, yes. जी, वैसा ही होता है जैसा आपने बहुत अच्छे से बताया कि हम हर प्रयास करते हैं कि किस-किस प्रकार से उच्च ऊँचा शिक्षण मिले। पर आजकल तो मैंने अभी एक फ्रेंड से बात कर रहा था तो ये भी पता चला कि ऐसे ऐसी संस्थाएं हैं जो पढ़ाई को छोड़कर बाकी सब करवाती हैं आपसे, मतलब आपकी पर्सनालिटी को डेवलप करने के लिए ऐसी संस्थाएं और बाकायदा फीस भरी जाती है वहां पर और वहां पर बच्चों को डाला जाता है। आप मानेंगे नहीं, उनको ये भी सिखाया जाता है कि अगर जरूरत पड़े तो आप कैसे रोड पर जाकर आप पेन को कैसे बेच सकते हैं। एक्चुअली में प्रैक्टिकल पेन दिए जाते हैं और बताया जाता है कि आपको जाके बेचना है और टीचर पीछे खड़े रहते हैं आप कैसे बेचते हो।
Yes. Hmm.
तो उस तरीके के पर्सनालिटी डेवलपमेंट के लिए भी कार्य करते हैं। पर ये दुर्भाग्य है हमारे देश का कि यहाँ पे आध्यात्मिक जगत, आध्यात्मिक जीवन के लिए जो बुनियाद रखनी चाहिए, जो पिलर बनाना चाहिए, वो कभी-कभी हम मिस कर देते हैं। हालाँकि हर माँ-बाप ये चाहते ज़रूर हैं कि उसको बहुत सारे अगर क्वेश्चन भी देखेंगे ना तो वहाँ पे पूछते हैं कि बच्चे को भक्ति में कैसे लगाएँ।
यस।
पर दर्शकों के लिए ये बहुत अच्छा एक सुझाव है जो प्रभु जी ने बताया है कि अगर बच्चे लोग का एक स्वभाव होता है कि वो खुद जो देखते हैं उसको करने लगते हैं। तो इसीलिए आवश्यक है कि माता-पिता उस भक्ति को करें, तभी बच्चे में भक्ति के गुण आएँगे। तो प्रभु जी थोड़ा-सा और आगे बढ़ेंगे, जैसा आपने कहा कि आप हर जगह पर एक एक रोल मॉडल के रूप में ही थे, जैसे आप मॉनिटर बनते थे, आप रिप्रेजेंटेटिव होते थे, तो basically you always want to be taking a lead, not in a negative sense, but मतलब आपको एक वो थोड़ा-सा एक था आपको भगवान का दिया हुआ, तो उसमें पढ़ाई में भी आप अच्छे थे और उधर से क्या आपका एस्पिरेशन था कि मुझे बड़ा होकर इंजीनियर बनना है या ये पढ़ाई करना है, या कहीं परिवार की तरफ से ऐसा कुछ दबाव रहा कि आपको यही क्षेत्र में जाना है और यही बनना है, ऐसा कुछ था आपके जीवन में?
नहीं, बचपन से ही मुझे माता-पिता ने बहुत फ्रीडम दिया, जो करना है करो, हुँ, हम तुम्हारे साथ हैं।
हुँ, हुँ।
This thing was always clear. और मेरे में बहुत सारे कीड़े थे। <laughs> मुझे ये भी करना है, वो भी करना है। सो स्टार्टिंग स्टार्टिंग से you know I had this mood कि हाँ, मुझे डॉक्टर बनना है, एमबीबीएस डॉक्टर। हुँ।
अच्छा।
फिर बाद में जैसे मैं 10th में आया, 10th स्टैंडर्ड में, तो तभी देखा कि बहुत सारे पढ़ाई है, let's not get into that. पैसा कहाँ मिलेगा? ये मेरा प्रश्न था हमेशा। तो पैसा कहाँ मिलेगा?
<chuckles>
जब वो पता चला कि हाँ, आईआईटी जेईई प्रिपरेशन करना चाहिए। अभी आईआईटी का मतलब पता नहीं था, ना ही जेईई का मतलब पता था। बस किसी फ्रेंड से सुना तो बस चालू हो गए उसमें। तो जेईई का प्रिपरेशन और तो बेसिकली गोल फोकस ये था कि पैसे कमाने हैं।
हुँ।
It was the focus very clear क्योंकि हमेशा तो ये सुनते थे, जैसे मैं मिडल क्लास फैमिली से बिलॉन्ग करता हूँ।
हुँ।
सो हमेशा वो होता था कि हाँ, पैसे चाहिए, दैट्स वेरी, वेरी इम्पोर्टेंट। अगर पैसे नहीं है तो पीपल विल नॉट रिस्पेक्ट, पैसे नहीं है तो तुम्हारी लाइफ उतनी खास रहेगी नहीं। So you should earn very nicely. ये हमेशा कहा जाता था। तो दिमाग में हमेशा था कि हाँ, पैसे कमाने। Then I got into this engineering field, तो उसके लिए प्रिपेयर कर रहे थे। तो दबाव ऐसा कुछ था नहीं, जो करना है करो। एक बार तो ऐसे हुआ था कि एग्ज़ाम का बहुत प्रेशर था और मेरे माता-पिता कह रहे थे कोई बात नहीं, no problem, even if you fail we have no problem, just तुम अपना बेस्ट दो, बाकी देखा जाएगा जो भी है। So they never any never ever pressurized, they always encouraged, but always they said one thing कि कोई गलत काम मत करो, नेवर डू एनीथिंग।
हुँ।
और पूछने से पहले ही लाके दे देते। जैसे I, I was the first person in my school to get my get the mobile phone, button वाला था वो, तो विदाउट आस्किंग वो दिए, फिर लैपटॉप लाके दिए, वॉच, तो देते रहते थे। बस ये कहते थे जो करना है करो, गलत काम मत करो। So that's how it was, no pressure.
जी, जी, बहुत ही उम्दा उदाहरण स्थापित किया आपके माता-पिता ने क्योंकि एक होता है ना कि एक फ्रीडम देना और साथ-साथ में एक रेगुलेटिव एक मर्यादा भी बाँध कर देना, ये बहुत आवश्यक है। हम फ्रीडम के नाम पे इतना छूट दे देते हैं कि वहाँ पे कोई कंट्रोल रहता ही नहीं है। और ये जो अच्छी शिक्षा है वो डेफिनिटली अध्यात्म से व्यक्ति जुड़ा होता है तभी ये शिक्षण दे सकता है कि गलत और सही की पहचान कि आपको पता है और इतना अपने पुत्र पे इतना भरोसा होना ये बहुत ही अद्भुत बात है। और जैसा आपने बताया कि कोई अ, दबाव नहीं था, तो आपने ये भी बताया कि जैसे स्टूडेंट को देख के या फ्रेंड्स को देख के आपने सोचा कि मैं ये करता हूँ। तो बहुत बार ऐसा भी होता है प्रभु जी के अ, जैसे कोई चार्टर्ड अकाउंटेंट है या कोई डॉक्टर है, तो ऐसे मित्रों के संगत में रहते हैं, तो कभी-कभी उनका जो फ्यूचरिस्टिक जो प्लान होता है उसको देखकर या जैसा आपने कहा कि एक बहुत ही सक्सेसफुल आगे लाइफ होती है, पैसे बहुत होते हैं, वो सब देख के student try to enter in that particular course, they pursue that course, but at the middle of the course sometime we feel के नहीं हो पाएगा मुझसे, तो वो एक एक अ, ब्लॉकेज आ जाता है।
करेक्ट।
तो वैसी परिस्थितियों में क्या सही रहता है कि किसी को देखकर हम वो करें और अगर वो कर लेते हैं तो क्या लिमिट होनी चाहिए जिसमें अपने को समझ जाए कि this is not a cup of my tea and we can withdraw and we can pursue something else where we can success and uh, proceed further.
हम्म। एक उदाहरण देना चाहूँगा मैं, तो यहाँ एक हमारे स्टूडेंट है जो फाइनल ईयर सिविल इंजीनियरिंग में थे और उनका प्लेसमेंट चल रहा था और उस समय वो मेरे से आके कहते हैं कि मुझे ये इंजीनियरिंग वगैरह अच्छा नहीं लगता, मैं फिलोसफी में जाना चाहता हूँ।
Hmm.
I want to do something in philosophy.
Oh!
Then I was just telling him कि ये तो राइट टाइम नहीं है। Parents have invested so much and then you know you have to do something in this career, कुछ तो करना होगा तुम्हें।
Hmm.
And then side by side maybe आप परस्यू कर सकते हो अपनी फिलोसफी का जो भी आपको टेस्ट है या जो भी जानना चाहते हैं आप, वो कर सकते हैं।
Hmm.
Because see it's not just about one's own interest, उसके साथ-साथ घर परिवार का भी देखना होगा। He has to see the status, his dependency, कितने लोग डिपेंडेंट हैं उन पे, तो सारी चीज़ देखनी है। As you rightly said, you know nowadays बस we say no sheep sheep mentality. तो बस एक को देख के दूसरा बस वो करते रहता है, करते रहता है, करते रहता है।
Hmm.
And parent also want the same. I remember when I got placed first company में, तो मेरे पेरेंट्स कह रहे थे, देखो सारे बच्चे जा रहे हैं, तुम क्यों नहीं जा रहे हो? मैं बोला नहीं सारे जा रहे हैं इसलिए मैं नहीं जा रहा हूँ। I don't want to get into this. <laughs> मुझे कुछ और करना है। I want to pursue something in electronics only, something like that.
ji. Hmm.
So एक चीज है कि we have to pursue our interest और उसके साथ-साथ ये भी देखना है कि क्या डिपेंडेंसी है हमारे पे, और अगर डिपेंडेंसी नहीं है, yes we can always change the path, change the course of action. And then when we change the course of action, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है कि we should take our responsibility. At that time we can not blame, हम किसी को ब्लेम नहीं कर सकते तभी।
hmm.
Now we have taken our own responsibility. So if someone takes his own responsibility, एक चीज तो है कि वो कॉन्फिडेंटली कर पाएगा चीज को। अगर वो फेल भी होता है, he will take that failure as a stepping stone to success.
हुँ।
अगर वो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है तो।
जी।
So to answer your question, yes, a person can pursue his taste, his interest, but then he should take his responsibility.
जी, जी।
And at the same time, ये भी देखना होगा कि क्या-क्या डिपेंडेंसी है. I should satisfy the dependency also. That's what I would say.
Yes, yes, yes. Very much needed प्रभु अ, जैसा आपने बताया तो इसका अगर कंक्लूज़न निकाला जाए, आपने जो बताया उसका कंक्लूज़न में अगर सोचूँ तो अ, एक होता है हमारा इंटरेस्ट, हमको किसमें इंटरेस्ट है। दूसरा हम होता है हमारा स्किल सेट, मतलब क्या मैं वो करने के लिए अ, योग्य हूँ या सक्षम हूँ।
Correct. Correct.
और दूसरा होता है कि जो मैं करना चाहता हूँ, क्या वो मुझे फाइनेंशियल स्टेबिलिटी देगा। ये तीनों के अगर ट्रायंगल को मैच करके अगर हम कुछ करते हैं, इसमें आपका रिस्पांसिबिलिटी भी आता है, आप डिपेंडेंसी का भी ध्यान रखते हो और आपको जो करना है उसकी प्रेरणा भी आपको मिलती है।
Correct.
तो उस हिसाब से अगर आप सोच के आगे बढ़ेंगे, तो आपको हो सकता है कि अ, सफलता अ, मतलब थोड़ी मेहनत करनी पड़े पर सफलता अवश्य मिलेगी और आपकी सारी अ, जो ज़रूरतें हैं वो पूरी होंगी।
Correct, correct, very nice. Yes. Yes, correct.
अ, थोड़ा-सा आगे बढ़ेंगे प्रभु जी और आपके जीवन में जो इस तरीके का और दर्शकों को बता दूँ कि प्रभु जी आज जो सेवा कर रहे हैं वो बेंगलोर में 2 सेंटर्स हैं अ अ, पनथुर और सहजनपुर, जहाँ पर बहुत सारे अ, ऐसी सेवाओं में संलग्न हैं जहाँ पे युवाओं को मार्गदर्शन देते हैं। तो अ, ये जो जीवन में और युवा आज के जब हम युवा की बात करते हैं तो यहाँ पर अ, फॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली जो भी कहो अ, सबके रोल मॉडल है और अधिकतर रोल मॉडल जो होते हैं वो अ, बॉलीवुड के स्टार्स होते हैं। Nothing against them but Bollywood है, क्रिकेट्स है और कुछ-कुछ ऐसे लोग होंगे जो शायद आफ्टर लास्ट डिकेड के बाद कोई-कोई पॉलिटिक्स में भी इंटरेस्ट रखते होंगे, क्योंकि अभी जो बदलाव देख रहे हैं हम उसके कारण से पॉलिटिक्स में भी किसी का अ, रुचि हो सकता है। अ, पर युवा का जो मेन ध्यान होता है वो लाइमलाइट में रहना, glamour, इतने सारे फॉलोअर्स, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, ये सारी चैनल्स, मतलब बेसिकली मैं कल ही बात कर रहा था किसी से तो लोगों को सब कुछ बनना है और उसके पीछे सबकी ये इच्छा होती है कि हमको वायरल होना है। <laughs> मतलब जो भी हम करेंगे वो वायरल होना चाहिए। क्या बनेंगे इंजीनियर, डॉक्टर वो सब बाद में, पर हमको वायरल बनना है। तो वायरल में उसकी होड़ में एक लोग एक ऐसे रोल मॉडल अ, सिलेक्ट कर लेते हैं कि हो सकता है कि उनके लिए सही ना हो। तो युवाओं के लिए विशेष रूप से अ, आपने अपने जीवन के ऐसे पड़ाव में आपके अंदर भी जैसा मैं पढ़ रहा था तो आपके अंदर भी एक ऐसी इच्छा थी आपको glamour की दुनिया में या कहीं पे because of your personality, because of your your creativeness और आप जिस तरीके से हमेशा लीड लेकर एक अ, एक पर्सनैलिटी है आपका, उसकी आपको लगता था कि आप आगे कर सकते हैं। तो ये निर्णय जो था कि आपको इसमें आगे नहीं बढ़ना है, जहाँ पर बहुत लोग ऐसा करना चाहते हैं, तो वो निर्णय की शक्ति आपको कहाँ से मिली? और मुझे लगता है कहीं न कहीं अंतर्राष्ट्रीय कृष्ण भावनामृत संघ में जुड़ने के बाद ये शायद अ, आपको और ज़्यादा प्रेरणा मिली हो। तो वो जानना चाहूँगा कि आप कृष्ण भावनामृत में कैसे, कब और कहाँ से आए?
ओके. <chuckles> जैसे आपने बॉलीवुड का कहा, तो मैं तो मुंबई में था।
<chuckles>
और मूवीज़ तो बहुत पसंद थे मुझे। एवरी फ्राइडे थिएटर में बैठो, फर्स्ट शो यू नो देखो।
<chuckles>
एंड ऑब्वियसली जैसे आपने कहा रोल मॉडल, मतलब यही सारे जो बॉलीवुड के स्टार्स थे वो रोल मॉडल थे। और ये जो नया हेयर स्टाइल देख रहे हैं आप, ये पहले ऐसा नहीं था। <laughs>
<laughs> और बैठा समझ गया।
अ, बाल थे। <laughs> बाल थे उसको जेल लगा के हम खड़ा करते थे। हुँ, पेंसिल जीन्स हाँ?
वाह! स्पाइक। स्पाइक करते हैं ना, कुछ बोलते हैं ना स्पाइक।
Yeah. Yes, spike, spike, yes, spike, yes, spike. And then you know the designer watches and then pencil jeans, cowboy shoes, cowboy hat और चेन यहाँ-वहाँ चेन लटकते हुए। हुँ।
<laughs>
सो <laughs> जो भी बॉलीवुड में देखते थे स्क्रीन पे, वो अपने बॉडी पे उतारना है, बस ये था दिमाग में। और बचपन से ही डांस में बहुत शौक था हमें। सो बचपन से ही अ, माता-पिता ने डांस स्कूल डांस स्कूल में हमें डाला था। तो हम जाते थे डांस स्कूल, सीखते थे। और कोरियोग्राफी में इंटरेस्ट था और देखते ही देखते थोड़ा मॉडलिंग में इंटरेस्ट आया, fashion डिज़ाइनिंग में इंटरेस्ट आया, थोड़ा बहुत एक्टिंग में भी इंटरेस्ट था। लेकिन एक चीज़ हम देखते थे जैसे ज जो स्टेज परफॉर्मेंस होते थे, तो हम पूरा 1 महीना प्रिपेयर करते थे उसके लिए।
हुँ, हुँ।
जो हर 5 मिनट का ही डांस होता था, तो भले वो डुएट हो या सोलो हो या ग्रुप डांस हो, 5 मिनट का होता था और उसके लिए full month you know used to prepare very intensely. And then after the show is over, stage पे शो हो गया, उसके बाद फिर ऐसा लगता था किया क्या मैंने? That that question used to come. Hmm. And another very important question ये प्रश्न हमेशा था कि हाँ, मैं ये सब तो कर रहा हूँ, लेकिन गोल क्या है लाइफ का?
अच्छा।
ये हमेशा बहुत बहुत ऐसे कहते हैं ना कि खाना मतलब कोई सो सम इंसेक्ट और some worm eating your entire existence तो ऐसे लगता था मुझे।
हुँ, हुँ।
और एक बार तो मैंने मेरी माँ से भी पूछा था कि हाँ, ठीक है, मैं पढ़ाई कर रहा हूँ, इसके बाद मैं जॉब करूँगा, इसके बाद मेरी शादी होगी, फिर उसके बाद बच्चे होंगे, फिर मैं बूढ़ा हो जाऊँगा, उनकी शादी होगी and then I will die.
हुँ।
So what is the goal? ना गोल क्या है? तो बेचारी मेरी माँ तो एकदम सिंपल है, तो वो कही कि हाँ, ऐसे ही होता है लाइफ, सब लोग ऐसे जी रहे हैं, तो हमें भी ऐसे ही जीना है।
हुँ। <laughs> So sweet.
<laughs>
<chuckles>
बट देन है ना, वो कीड़ा तो खा ही रहा था ना अभी मेरा दिमाग, तो I was not satisfied but at the same time इतने सारे एंगेजमेंट्स थे, जैसे जैसे कॉलेज की पढ़ाई हो गई, ये डांस हो गया और ये जो भी मॉडलिंग का जो भी break I was supposed to get a break in modelling at one point of time.
hmm. ओह!
तो ये सब जो इतना एंगेजमेंट्स था, तो उसमें ये सारे मैं प्रश्न भूल जाता था। हुँ। And I remember very vividly ये 2011-12 की बात है।
हुँ।
मैं हमारे एक मित्र है, खास मित्र हर हर्ष करके, हम स हम कॉलेज फ्रेंड्स थे। तो हम कहे कि चलो एकदम मुंबई दर्शन करके आते हैं, न्यू ईयर का टाइम है तो मुंबई दर्शन करके आते हैं। हुँ। तो जुहू बीच गए थे।
हुँ।
और जुहू बीच के सामने अपना मंदिर है, ISKCON जुहू।
जी।
तो जुहू बीच गए, फ़ोटो वगैरह खींचे and then had nice time फिर उसके बाद मंदिर गए हम।
जी।
एंड तभी जब मंदिर जा रहे थे तभी मेरे ये मित्र ने बताया कि वो एक भक्त है हुँ, अमरेंद्र प्रभु करके, उनके घर जाते हैं प्रवचन सुनने।
हुँ, हुँ।
और वो बोल रहे थे मैं कुछ ज़्यादा इंटरेस्ट दिया नहीं मैंने।
हाँ।
हाँ, ठीक है, ठीक है, म ठीक है। वो बोल रहा था कि भगवद गीता सिखाते हैं, बोला हाँ, ठीक है, ठीक है।
<chuckles>
फिर जब हम जुहू पहुँचे, जुहू टेंपल पहुँचे, तभी 4 बज रहा था, अभी तक पट खुला नहीं था। तभी हमें अंदर बिठाया गया।
और वेट करा रहे थे बिकॉज़ 4:30 या 4:15 को वहाँ पट खुलता है। तो वहाँ जो एक ब्रह्मचारी थे, वो एक्सप्लेन कर रहे थे महामंत्र के बारे में।
हुँ।
तो महामंत्र के बारे में बोले, फिर उसके बाद एकादशी के बारे में बोलने लगे कि कल एकादशी है और पहले से ही हम ग्रीडी रहे हैं कि हाँ, तो कुछ कुछ चाहिए, तो अगर कुछ चाहिए तो ये करना चाहिए। If you do this you will get this. So दिमाग में था, तो जब वो बता रहे थे कि if you do this you will get this, then I was taking interest. हाँ, ठीक है, एकादशी। सो एकादशी करने से मुझे ये-ये चीज़ मिलेंगी। समहाउ आई डोंट नो, शायद ये भगवान की कृपा थी कि I decided I will do Ekadashi tomorrow. That I thank that brahmachari whoever he was, I don't remember who he was. So that that thought came and then पट खुला, we started walking. तो वहाँ फर्स्ट ऑल्टर में है सीताराम लक्ष्मण भक्त हनुमान, तो उनका दर्शन किए। फिर राधा कृष्ण का दर्शन किए। आप मानेंगे नहीं, मैं राधा कृष्ण का दर्शन कर रहा था और तभी मैं मन में सोच रहा था, इनकी पूजा तो मैं कभी नहीं करूँगा। <laughs> ये कृष्ण पूजा करने के लायक तो है नहीं, इतने सारे गर्लफ्रेंड्स है इसकी, इतनी सारी शादियाँ की हैं इसने, नहीं, नहीं, I will not worship him.
<laughs>
But then somehow I feel कि भगवान के सामने जाने से you know you get that mercy. You just stand in front of him and you get that mercy.
hmm.
I think that was the life transforming time. शायद उनकी कृपा थी, भगवान की कृपा थी that those questions which I was having, you know, was was revived. Now I can say this. फिर से वो प्रश्न आने लगे। और और एक बहुत फनी इंसिडेंट था कि हम गौर निताई ऑल्टर के पास गए, तो हम दर्शन किए गौर निताई का और जैसे आपको पता होगा जुहू टेम्पल में गौर निताई है, उसके सामने प्रभुपाद और उनके स्पिरिचुअल मास्टर सरस-, सरस्वती ठाकुर जी, उनका मूर्ति है।
हुँ। जी। जी।
तो हमने देखा ठीक है राधा कृष्ण पता है, सीताराम पता है, ये, ये दो कौन खड़े हैं? तो हम वो ब्रह्मचारी के पास गए जो बैठे थे, तो उनको पूछे ये दोनों जो खड़े हैं इनका नाम क्या है?
<laughs>
तो वो कहे कि गौरांगा नित्यानंदा। मैंने कभी सुना नहीं था ये नाम। तो मैंने उनको कहा कि अरे नहीं नहीं, जो बैठे वो नहीं, जो खड़े उनका नाम बताइए।
<laughs>
तो फिर से वही कहे, फिर से वो कहने लगे कि अ, गौरांगा नित्यानंदा। फिर से मैंने पूछा नहीं नहीं नहीं, जो बैठे वो नहीं, जो खड़े उनका नाम बताइए। फिर से वो यही कहे कि गौरांगा नित्यानंदा। तो पता है मेरा एरोगेंस कितना था, मैंने मेरे मित्रों को कहा अरे इसको कुछ नहीं पता, चलो यहाँ से निकलते हैं। <laughs> Then when we are going out of the temple, तभी मैंने मेरे मित्रों को कहा कि ये प्रश्न है मुझे, various questions about after life and what about the goal of life, कि क्या लक्ष्य क्या है इस, इस जीवन का लक्ष्य क्या है, what, what am I supposed to achieve.
हुँ।
And ये भी क्वेश्चन था बचपन से मुझे कि भगवान तो कोई एक होने चाहिए, क्योंकि मेरे घर पे you know we had this altar and बहुत सारे देवी देवताओं के विग्रह फोटोज थे और मुझे समझ नहीं आता था कि किनका नाम मैं चैंट करूँ, गणपति जी का करूँ कि भगवान शिव का करूँ, क्योंकि हमारा शाइवाइट बैकग्राउंड है, तो किनका, किनका नाम लूँ मैं।
जी।
तो ये, ये क्वेश्चन भी होता था। तो मुझे वो जानना था कि who is that supreme person.
तो उस दिन on that day in the Juhu temple मेरे मित्र ने मुझे नंबर भेजा अमरेंद्र प्रभु जी का। और next day by Lord's mercy हमने एकादशी किया I fasted, I offered tulsi to हमारे घर पे नारायण का एक मूर्ति है, श्रीमन नारायण का एक मूर्ति है, अर्चा विग्रह, तो उनको तुलसी ऑफर किया। एंड उसके बाद मैंने कॉल लगाया अमरेंद्र प्रभु जी को। And for 2 hours I was just torturing him with questions, back to back, back to back, back to back. तो मैं पूछता था भगवान शिव क्यों नहीं, भगवान कृष्ण ही क्यों? हम्म। और फिर what happens after death, from where are you saying this, what is the reference? Almost अभी, अभी मुझे याद है कि मुझे जब वो यूएस जा रहे थे तो तभी मुझे बोल रहे थे कि you are that person, for 2 hours you asked me questions after questions. और it's Prabhu ji purity and it was his mercy कि वो 2 घंटे में उन्होंने बहुत सारे सेटिस्फाइंग आंसर्स दिए। बट फिर भी not full, I was not fully satisfied, but to great extent वो सेटिस्फैक्शन था, हाँ इन्होंने जो कहा कुछ तो है, बोनाफाइड है ये, let me just try, let me just try.
hmm.
क्योंकि उन्होंने भगवद गीता का नाम लिया और मुझे ना भगवद गीता का बी पता था और ना ही ए पता था। <laughs> Then I thought let me explore, I am a Sanatani, I should explore what is Bhagavad Gita. बस वहाँ से सिलसिला स्टार्ट हुआ। I started going to his classes. Sunday evening को उनके घर पे क्लास होता था। ये प्रेरणा कहाँ से आती थी, even I wonder. I used to travel almost one, one and half hours to his place. एक डेढ़ घंटा ट्रैवल करके पहुँचते थे उनके घर पे। पहले तो ट्रेन, फिर उसके बाद बस, फिर चल के then I used to reach his place and we used to attend classes. And बस वहाँ से यू नो प्रश्न पूछना और उत्तर मिलना। And I start exploring more. I believe in you know research, कि खुद से रिसर्च करो and then you know you can always understand yourself. तो उनसे सीखते थे, फिर बाद में भगवद गीता पढ़ते थे, देखते थे हाँ ये मैच कर रहा है, ये मैच कर रहा है, ये मैच कर रहा है। तो स्लोली स्लोली ऐसे कहूँगा कि my faith increased and I was able to get more realization little bit here and there, and that's how my journey began. यहाँ से हमारा पूरा जर्नी स्टार्ट हुआ कृष्णा कॉन्शियस।
जी, जी, जी। जी, बहुत ही रोमांचक है आपकी कथा किस प्रकार से आप मंदिर में आए और दो बात विशेष रूप से कहना चाहूँगा कि जैसा आपने वर्णन किया, तो जैसे आप बता रहे थे उस समय पर मैं मन से वो राधा रास बिहारी मंदिर में पहुँच चुका था, किस तरीके का उनका स्ट्रक्चर है, किस तरीके से जाते हैं और आप जैसा सही कह रहे हैं, भगवान के विग्रह जो हैं वो इतने सुंदर हैं, उनको देखकर एक तो गोलू-गोलू है और इतने देखकर उनको ऐसा लगता है कि बस देखते ही रहें और वो लगता है कि अपने सामने देखकर मुस्कुरा रहे हैं और बहुत कृपा बरसा रहे हैं, बहुत ही सुंदर विग्रह है।
यस।
और आपका मन उन्होंने वहीं से मोह लिया था। आप अंदर से वो सोच रहे थे कि इनकी भक्ति नहीं करूँगा, वो आपको लगता है चैलेंज दे रहे थे कि मैं देखता हूँ तो कैसे नहीं करता है। <laughs> <laughs> तू अब भक्ति करने की बात करता है, ते तो मैं तेरे को तो मैं अपने इंटरनल अंतरंग पार्षद में ले लूँगा। और आज हम देख सकते हैं कि आप ब्रह्मचारी के रूप में उनकी सेवा कर रहे हैं, तो ये तो भगवान की कृपा है ही। बट वो एक अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा का जो वास्तविकता में जो एक, अ, मनुष्य जीवन में एक जिज्ञासा होती है, जिस तरीके से आपने पहले भी कहा कि आपके मन में एक क्वेश्चन था कि व्हाट इज द गोल, तो बहुत सारे लोगों के मन में ऐसे प्रश्न आते हैं, पर हमारी जीवन की जो परिस्थितियाँ हैं, जो उत्तरदायित्व हैं, उसमें कहीं ना कहीं वो छिप जाते हैं और उसे निकाल नहीं सकते। बट ये आपने अच्छा किया कि अपने, अ, बहुत बार ऐसा होता है ना, कोई लोग आके हमको समझाते हैं, बताते हैं, पर उस पर थोड़ा सा ट्रस्ट करना, थोड़ा फेथ रखना और एक लीप ऑफ फेथ रखकर थोड़ा आगे बढ़ेंगे तो हो सकता है उस मार्गदर्शन की हमको सहायता मिल जाए। अगर कंप्लीटली इग्नोर करेंगे तो नहीं मिल पाएगी। अ, बट बहुत ही रोमांचक तरीके से आपका आगमन हुआ अंतर्राष्ट्रीय कृष्ण भावनामृत संघ में।
सही है।
तो आपके सामने, अ, अभी एक चुनौती आ गई थी, मतलब एक तरफ आपके इंटरनल क्वेश्चन जो थे वो आंसर हो रहे थे, जैसे आप, अ, वरिष्ठ भक्त जो अमरिंदर हुए उनसे जुड़े और जिस तरीके से आपके क्वेश्चन, मतलब 2 घंटे में पूरा जेओएसडी सेशन हो गया आपका पूरा। <laughs> तो वो करने के <laughs> वो करने के बाद एक इंटरनली आपका एक अलग लाइफ का गोल के जानने के लिए तैयार थे और दूसरी तरफ आपके glamour की तरफ भी आपका आकर्षण था। तो कहाँ पर आपने ये निर्णय लिया कि बस हाँ, मतलब ये जो ग्लैमरस दुनिया की मैं सोच रहा हूँ या जो टेक मुझे मिलने वाला है या जो इसके लिए मैं प्रयास कर रहा हूँ, वो मुझे अब नहीं करना है, और कि कब आपने पूर्ण रूप से कृष्ण भावनामृत की जो लाइफस्टाइल है उसको फॉलो करने का निर्णय लिया, वो कब हुआ?
Okay. So first year engineering towards the end तभी हमने स्टार्ट किया उनके सेशंस अटेंड करना, प्रभु जी के सेशंस अटेंड करना। और मैं ये तो कन्फेस करूँगा कि मैं उतना ज़्यादा सीरियस नहीं हो पाया स्टार्टिंग में। आई जस्ट जाते थे, सेशंस जाते थे, माला करने लगे थे हम और स्टैंडिंग 4 राउंड्स, 8 राउंड्स, ये सब तो हो रहा था। और जैसे-जैसे हम जानने लगे एंड देन जब जान लिए कि what is the goal, no finally the goal is to break the cycle of birth and death. ये जन्म मृत्यु जरा व्याधि के चक्कर से निकलना है। ये जब क्लियर हुआ तो मुझे याद है कि मैं मैंने प्रभु जी को फ़ोन किया था और कहा कि प्रभु जी बस अभी मुझे पढ़ाई वढ़ाई नहीं करना, अभी तो हम समझ गए कि गोल क्या है, तो बस भक्ति करेंगे और क्या। तो मुझे अभी भी याद है कि बहुत प्रभु जी डांटे थे मुझे, चुपचाप पढ़ाई करो, ये क्या है, सब छोड़ छाड़ के कहाँ जाओगे, तो चुपचाप पढ़ाई करो। और मैं एक ये कहना चाहूँगा कि जैसे ही मैंने ये मेडिटेशन चालू किया, मंत्रा मेडिटेशन, हरे कृष्ण महामंत्र का जप, बहुत सारे ट्रांसफॉर्मेशंस देखे मैंने अपने आप में। सो एक तो है कि फोकस बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गया और जो चीज़ कई घंटे लगते थे वो कई मिनटों में ख़त्म हो जाते थे, स्पेशली स्टडिंग या इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर करना या किसी को हेल्प करना। और तभी मैंने डांस छोड़ा नहीं था, मैं फाइनल ईयर तक मैं स्टेज शोज करता था। एंड एक स्लोली स्लोली एक चीज़ हो रहा था कि I was able to realise कि टाइम बहुत वेस्ट हो रहा है। ये जो भी glamour वाली चीज़ें हैं, जैसे ड्रेसिंग का भी जो मेरा सेंस था हमेशा से कि हाँ मुझे जो भी दिख रहा है बड़े स्क्रीन पे उसको मैं अपने बॉडी पे उतारना है।
तो ये जो शॉपिंग का जो चीज़ था या फिर जो glamour का जो अ, अट्रैक्शन था, वो थोड़ा-थोड़ा कम होते गया because ये लग रहा था कि बहुत टाइम वेस्ट हो रहा है इसमें। The goal is something else, goal is something else. Because हमेशा से एक तो था कि दिमाग में हमेशा क्लियर था कि गोल ओरिएंटेड रहना है।
हम्म।
जैसे स्कूल में ये था कि हाँ, अव्वल नंबर लाने हैं, फिर बाद में यहाँ इंजीनियरिंग में आए तो हाँ, इंटरव्यू क्रैक करना है, सो गोल क्लियर था। लेकिन जो लाइफ का गोल है, जो जब क्लियर होने लगा, तो स्लोली स्लोली ये सारी चीज़ों में टाइम इन्वेस्ट कम कम होने लगा। और ये भी कहना चाहूँगा कि ऐसे भी एक एक समय आया कि मुझे डांस करने कह रहे थे, द स्टेज शो था और मुझे ऐसा लग रहा था नहीं, नहीं I don't want to go now, enough अभी नहीं, अभी और नहीं। लास्ट जो मैंने डांस किया था stage show, so that was I think final engineering में और वो भी बहुत सारा प्रेशर था, तो मैंने बोला हाँ ठीक है, this is the last time I am doing. And then वहाँ से जब उसी कॉलेज में जब मैं पास आउट हुआ तो उसी कॉलेज में मैं फैकल्टी बना 1 साल के लिए। तो जब मैं फैकल्टी बना और मेरे जो इमीडिएट जूनियर्स थे, उनको मैं सिखाने जाता था, फाइनल ईयर स्टूडेंट्स।
ओ।
तो ऐसे हुआ कि अ, एक दिन मैं बोर्ड पे लिख रहा था और मैं टर्न मैं आई जस्ट टर्न्ड और फिर मैंने देखा कि वही बेंच जो मैं बैठता था, it's almost like a flash मेरा पूरे स्टूडेंट लाइफ का फ्लैश लगा मुझे ऐसे कि मेरे सामने मेरा पूरा स्टूडेंट लाइफ दिख रहा है। और उस दिन जब मैं स्टाफ रूम गया तो आई स्टार्टेड नो मेडिटेटिंग कि मैं सोचने लगा कि मैंने किया क्या 4 इयर्स, गोल की तरफ तो मैं बढ़ा नहीं हूँ।
हम्म।
और उस दिन मैंने एक आर्टिकल लिखा, अभी भी ISKCON डिजायर ट्री पे है, मैं, मेरी चैंटिंग और वो <laughs> एंड दैट वो इज़ माइंड, वो इज़ माइंड।
अच्छा। अच्छा।
तो उस दिन मैंने पूरा वो आर्टिकल लिखा, उसमें ये सोच रहा था कि कैसे माइंड ट्रिक कर रहा है मुझे हमेशा। अभी तुम फर्स्ट सेमेस्टर में हो, ठीक है, सेकंड सेमेस्टर में सीरियस हो जाना, फिर थर्ड सेमेस्टर में सीरियस हो जाना, ठीक है, कॉलेज खत्म करने के बाद सीरियस हो जाना। उसके बाद मैंने उसको एक्स्ट्रापोलेट किया और ये देखा कि सीरियस तो मैं हो नहीं रहा हूँ। अभी फिर जॉब का सिलसिला स्टार्ट हो जाएगा, फिर उसके बाद मन कहेगा कि शादी कर लो, फिर उसके बाद सीरियस होना, फिर बच्चे पैदा कर लो, फिर सीरियस हो जाना, फिर उसके बाद बच्चों की शादी करना, फिर सीरियस होना, और तो रिटायरमेंट में करेंगे तभी सीरियस हो जाना। Then that day I decided no I have to take it up very seriously. अभी बहुत हो गया टाइम पास, अभी I want to do it seriously. फिर वहाँ से यू नो भक्ति मैंने सीरियसली स्टार्ट किया, बुक्स पढ़ना और अच्छे से जप करना और प्रवचन सुनने जाना मंदिर में। कई बार तो ऐसे भी किया, पता नहीं मेरे माता-पिता देख रहे हैं शायद मुझे। <laughs> कई बार तो मैं घर पे झूठ बोल के जाता था कि हाँ मैं मूवी देखने जा रहा हूँ और मंदिर जाता था। <laughs> और बैठ के फिर जाके प्रवचन सुनते थे, फेस्टिवल अटेंड करते थे। देन वो जो गोल की गोल गोल के बारे में sorry the goal thing that was there was becoming more and more clear. And जैसे वो जैसे-जैसे वो क्लियर होते गया, वैसे-वैसे ये जो सारी glamour की चीजें वो कम होती गई। And there was one point जब मैंने डिसाइड किया कि बस this is zero now, I am not getting into this. And I was feeling the transformation जो आप कई बार सुने होंगे, बहुत सारे वरिष्ठ भक्त भी कहते हैं कि हमने अपने जीवन में अनुभव किया कि महामंत्र का जाप करने से, भगवद गीता का अध्ययन करने से there was a immense transformation, एक अलग एक अलग परिवर्तन था।
Like for example, uh, I was a very short tempered person. I was able to see that how ये पूरा जो गुस्सा जो आता था एकदम स्लोली एंड स्टेडली कम होते गया। I could see that. I could see the focus getting increased. I could see you know the various other allurements which are there, जो भी अट्रैक्शन होती थी, and all that you know went on, went down.
hmm.
तो ऐसे जब खुद अनुभव कर रहे थे जो भी शास्त्र में लिखा है, then the faith started increasing. श्रद्धा बढ़ने लगी, हाँ, this is what I am supposed to do, let me do this, यही करना है मुझे अपने जीवन में।
हुँ।
तो बस वहाँ से जो स्टार्ट हुआ, तो उसके बाद हमने ISKCON के एक वरिष्ठ संन्यासी से फिर दीक्षा लिया और तभी वहाँ से और सीरियस हो गए क्योंकि तभी 16 माला फिर हम स्किप नहीं करते थे, 16 माला करना ही है अभी। और तभी प्रचार भी करने लगे। और जब हम क्लास देते थे, जब प्रवचन देते थे, तभी एक अलग कॉन्फिडेंस आता था कि कई बार ऐसे होता है कि हम व्यासासन में बैठे हैं और ऐसा कोई प्रश्न आया जो you not think also क्या है इसका answer, but somehow I was able to give the answer और वो बंदा भी कन्विंस हो जाता था।
hmm.
तो all these different experiences which might not be directly seeing Krishna, but then ऐसे एक्सपीरियंसेस जो लाइफ ट्रांसफॉर्मिंग थे, ऐसे अनुभव जो लाइफ ट्रांसफॉर्मिंग थे, that gave a lot of faith and then it helped me to continue on and on and on, and rest is history. I am sitting in front of you. <laughs>
जी, जी, जी। अद्भुत, अद्भुत प्रभु जी अ, जिस तरीके से आप वर्णन कर रहे हैं, किस-किस प्रकार से अ, भगवान ने आपकी सहायता की, अंदर की आपकी जो इंक्विज़िटिवनेस थी, जो इंक्वायरी करने की एक चाह थी, जो जिज्ञासा थी, उसको भगवान पूरी करते चले गए। अ, बट एक और बात आती है, if you are not taking it personally, मतलब अ, प्राइवेटली अगर आपका थोड़ा-सा है, अगर उसकी थोड़ी-सी लिबर्टी लेके पूछना चाहूँगा कि अ, आप कृष्ण भावनामृत में आए, भक्ति में आए, आपकी रुचि बढ़ने लगी, भक्ति करने लगे और आपने धीरे-धीरे करके वो अ, ग्लैमरस वाला जो एक आपका जीवन का एक भाग था, उसे धीरे-धीरे करके थोड़ा-सा अनदेखा करके धीरे-धीरे आपने वो बंद कर दिया। पर ब्रह्मचारी बनना, मतलब आप तो भक्ति कर सकते हैं और ये आवश्यक नहीं है कि भक्ति करने के लिए आपको ब्रह्मचारी बनना है। आप विवाहित जीवन रहकर, आप गृहस्थ बनकर भी भक्ति कर सकते हैं और because uh, you were on that part glamorous, तो अगर <chuckles> अ, मर्यादा व्यतिक्रम होता है तो क्षमा कीजिएगा, पर जैसे ही लोग थोड़े से फैशनेबल होते हैं, थोड़े से गुड लुकिंग होते हैं और हर चीज़ में माहिर होते हैं, तो बहुत सारे अ, जगह पर जो अपोज़िट सेक्स है वो अट्रैक्शन होता है, मतलब लड़कियाँ मिलना या फ्रेंडशिप करना या आगे बढ़ना। तो अगर अ, मर्यादा व्यतिक्रम ना होता हो, अगर आप इसका उत्तर देना चाहें कि किस प्रकार से ब्रह्मचारी बनना आपने चुना और आपने गृहस्थ जीवन को आपको लगा कि वो गृहस्थ जीवन में मैं नहीं जा पाऊँगा, तो उसका क्या कारण था और कब आपने निर्णय लिया कि आपको ब्रह्मचारी बनना है?
Okay. तो स्कूल डेज से ही तो हमारा ऐसे ग्रुप था जहाँ थोड़े बॉयज़ थे, थोड़े गर्ल्स थे और फिर कॉलेज डेज में भी ऐसे ही था। और भक्तों के संग में जब आए तो तभी भी ऐसे ही था कि थोड़े माताजियाँ थी हमारे ग्रुप में और थोड़े प्रभुजी थे। तो ऐसे कुछ ज़ा-, खास मैंने अवॉइड नहीं किया कि हाँ माताजियों के साथ बात नहीं करना है ऐसे कुछ।
हुँ, हुँ।
बट जैसे-जैसे हम प्रवचन सुनते थे, तो एक जो मैं मुझे महसूस होने लगा कि I will not fit into family life, गृहस्थी मेरे लिए है नहीं।
हुँ, हुँ।
एंड then जब ऐसा स्लोली एंड स्टेडली जब मुझे ऐसा समझने लगा क्योंकि एक चीज़ जैसे मैंने आपको कहा भी कि मुझे वो टाइम वेस्ट जैसा लगने लगा, जैसे शॉपिंग करने जाना या फिर कोई सेरेमनी में जाना। मतलब हर एक का एक अलग-अलग नेचर होता है। हुँ।
जी।
जैसे ऐसा नहीं कि सबको ब्रह्मचारी बनना है। अगर कोई गृहस्थ अगर कोई गृहस्था मटेरियल है, अगर उसका नेचर फैमिली लाइफ के लिए सूट करता है और अगर वो ब्रह्मचारी बनेगा तो इट्स अ हैवॉक।
हुँ।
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 हाँ, वो तो बस फिर यहाँ मंदिर में रहकर फिर सिर्फ़ ल लड़कियों को देखना, उनको प्रपोज़ करना, इसी में पूरा लाइफ चला जाएगा उसका।
जी।
और the other way, the opposite is अगर कोई ब्रह्मचारी का नेचर है जिसका और अगर वो शादी शादी कर लेता है, तो जो लड़की होगी उसका लाइफ तो बर्बाद हो जाएगा एकदम। <laughs> He will not be able to fulfill you know that emotional need of a female तो वो तो नहीं हो पाएगा।
<chuckles> जी।
तो नेचर के हिसाब से चुनना होता है।
जी।
तो मैंने अपना नेचर देखा कि you know I am more fit into a life ज जहाँ मैं अकेले रह पाऊँ और भक्ति कर पाऊँ। जैसे आपने सही कहा कि शादी करके भी भक्ति की जाती है और हमारे अंतर्राष्ट्रीय कृष्ण भावनामृत संघ में भी हम देखते हैं कि कितने सारे वरिष्ठ गृहस्थ डिवोटीज़ वो तो ब्रह्मचारी को कॉम्पिटिशन देते हैं, संन्यासी को कॉम्पिटिशन्स देते हैं। हाँ, they are like amazing, amazing. But then जब मैं खुद को देख रहा था तो आई वाज़ थिंकिंग कि आई विल नॉट फिट, मैं उनके जैसे तो कर नहीं पाऊँगा। हुँ। तो तभी मैंने डिसाइड किया कि हाँ, no I want to get into uh, brahmachari ashram और ब्रह्मचारी आश्रम में रहकर मैं पूरा लाइफ केवल प्रभुपाद की सेवा करना चाहता हूँ। क्योंकि एक चीज़ जो हमेशा मेरे मन में थी कि कुछ करना है सोसाइटी के लिए। I want to do something for the society. Obviously गृहस्थ जीवन में रह के भी हम सोसाइटी के लिए बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं।
हुँ।
लेकिन मैं वो जो फैमिली को जो टाइम दिया जाता है वो भी वो भी टाइम मैं नहीं देना चाहता था। I I wanted to give exclusive time सिर्फ़ और सिर्फ़ ये मिशन के लिए। और जैसे जब मैं जॉब भी कर रहा था यहाँ बैंगलोर में जब मैं आया तो जॉब कर रहा था तो ISKCON डिज़ायर ट्री में मेरा एक रोल था ई काउंसलर। तो बहुत सारे कॉल्स आते थे, बहुत सारे मेल्स आते थे, तो उनको आंसर करना, कॉल अटेंड करना, जॉब के बीच में ये सब होता था। I used to go to conference hall और वहाँ जाके मैं कॉल लेता था उनका। और मैं ये देख रहा था कि many people need us you know in various ways. तो मैंने सोचा कि let this life go for the service of people, let me help as many people as possible. अगर मरने से पहले मैं 10-20 लोगों की मदद करके मरूँ तो I think I will be satisfied. So with this thought कि आई विल बी सेटिस्फाइड, मुझे वो संतुष्टि मिलेगी अगर मैं लोगों की सेवा कर पाऊँगा और अगर मैं भगवान की सेवा फुल टाइम बनकर सेवा कर पाऊँगा, then all these different thoughts you know help me कि हाँ चलो, yes, let me get into brahmachari ashram. And yes, I can see that at least as of now भगवान की कृपा और माया देवी अगर ट्रिक ना करे मुझे तो I am safe here and I feel my nature fits here.
<chuckles>
तो जब तक भगवान अलाउ करेंगे हम रहेंगे यहाँ और सेवा करेंगे। So my nature, this is what I could understand. जैसे आपने प्रश्न पूछा कि हमने कभी निर्णय किया, जब मैंने देखा कि मेरा नेचर यहाँ ज़्यादा फिट हो रहा है और वहाँ नहीं ज़्यादा फिट होगा, तो मैंने निर्णय किया, हाँ, let me go ahead no with this this path, brahmacharya ashram.
जी, जी। जी, ब- अ, भक्ति करते हैं तब तक तो ठीक होता है, मतलब तो लोग अपने परिवार जने, अपने स्वजन, अपने कलीग्स, फैमिली, फ्रेंड्स, वहाँ सब पे अ, थोड़ा अलग लगता है उनको, पर तब तक ठीक होता है। बट जब भी कोई व्यक्ति ब्रह्मचारी बनने का अ, चयन करता है, अपने जीवन को इस तरह से बिताने का प्रयत्न करता है, तो बहुत सारी जगह से बहुत सारे ए, बातें सुनने मिलती है, या कहीं पे कोई स- सुझाव देने आते हैं, कोई समझाने आते हैं, और बहुत कुछ ऐसा होता है परिवार में, विशेष रूप से माता-पिता भी अ, कहते हैं कुछ। तो ए- इस तरीके से एक ऐसी भ्रांतियाँ भी हैं लोगों के मन में कि ISKCON में जो है वो ज़बरदस्ती ब्रह्मचारी बना देते हैं, या ऐसे बहुत सारे कार्यक्रम भी हुए हैं, आपने देखे भी होंगे। अ, फिर लोग को पता नहीं होता है और उसको गलत तरीके से लिया जाता है। तो आपने स्पष्ट रूप से कर दिया कि आपका खुद का कॉल था, और इसमें किस प्रकार से क्या प्रतिक्रिया आपने देखी जब आपने ये निर्णय किया कि ब्रह्मचारी बनना है, किस तरीके के अ, प्रश्न आपके सामने आए?
ओह! सबसे पहले तो माता-पिता, तो मैं आपको कहना चाहूँगा I am mama's boy. <laughs> तो हमेशा I am very close to my mother.
<laughs>
अभी भी, अभी भी हम जब फ़ोन पे बात करते हैं तो घंटों-घंटों बात करते हैं। तो एक चीज़ जो मेरे मन में था कि मेरे ये निर्णय से घर पे मेरे माता-पिता ज़्यादा इफ़ेक्ट ना हो। तो मैं हमेशा भगवान से ये प्रार्थना करता था कि you know please take care of them. आप, आप उनको you just take care of them और मैं आपकी सेवा करूँगा।
हुँ, हुँ।
तो ये हमेशा हर दिन ये मेरी प्रार्थना होती थी, क्योंकि फाइनली एक चीज़ जो मेरे दिमाग में था कि उन्होंने मुझे पाल-पोस कर बड़ा किया है, उन्होंने मुझे भक्ति का संस्कार दिया है। They are my stepping stone to bhakti. So I don't want to hurt them.
hmm.
ये हमेशा एक दिमाग में रहता था मेरे। तो जब मैंने कहा मेरे घर पे कि हाँ मैं ब्रह्मचारी बनना चाहता हूँ, तो जाहिर सी बात है कि, अ, नो, मेरी माँ रोने लगी और मैंने मेरे पिता को कभी रोते हुए देखा नहीं है, तो फ़ोन पे रोने लगे वो कि ऐसे कैसे कर रहे हो तुम, हम्म, तुम, अ, M.Tech कर लिए इत-, और तभी मेरी सैलरी भी बहुत हाई थी जब मैं जॉब कर रहा था तभी।
हुँ।
तो वो कहने लगे कि इतनी अच्छी जॉब तुम छोड़ रहे हो, तो ये तो तुम ठीक नहीं कर रहे हो, हमारा कौन ख्याल रखेगा। और उस दिन एक अलग कॉन्फिडेंस था और उस दिन मैंने कहा था कि डोंट वरी, आप ज़्यादा टेंशन मत लो, भगवान कृष्ण आपका ख्याल रखेंगे। This is very clear, I made it very clear. और तभी, अ, मेरी माँ कह रही थी नहीं नहीं ये क्या कह रहे हो तुम, you should come and help us, you should come, तुम हमारे साथ रहो। और एक बार तो ऐसे भी हुआ कि मेरी माँ आई थी यहाँ ISKCON वाइट फील्ड, बेचारी टेरेस पे बैठ के रो रही थी। और जैसे मैंने कहा आपको कि I am very close to my mother, तो मैं भगवान से यही प्रार्थना कर रहा था कि when she cries, you know please give me strength to pacify her.
अरे! hmm.
तो और आप मानोगे नहीं, हम्म, पता नहीं वो कहाँ से मुझे प्रेरणा आ रही थी, वो बेचारी रो रही है और मैं जोक मार रहा था। मैं I was cracking a joke, then she laugh and again she will cry, <laughs> she laugh and she will cry. It was a very very emotional mood, but at the same time एक क्लैरिटी था मेरे मन में कि मैं जो कर रहा हूँ वो सही है और भगवान मेरे माता-पिता की देखभाल करेंगे।
एंड मेरे बहुत सारे रिलेटिव्स थे जो कॉल करके एकदम गाली पे गाली दिए जा रहे थे। इसी के लिए तुम्हें तुम्हारे माता-पिता ने तुम्हें बड़ा किया था। एक रिलेटिव ने तो ऐसे कहा कि मुझे लगता है कि तुम तो इम्पोटेंट हो गए हो। <laughs> अनदर रिलेटिव सेड कोई लड़की तो भाग नहीं गई?
<chuckles>
किसी तुम्हारा रिलेशन था किसी के साथ?
<chuckles>
तो और ऐसे भी हुआ कि थोड़े भक्त भक्त आए और वो पूछ रहे थे कि तुम ऑफ़िस का काम कर पा रहे थे ना? ऐसे नहीं कि तुम नहीं कर पा रहे थे इसलिए तुमने छोड़ दिया। तो बहुत सारे अलग-अलग प्रश्न थे, बहुत सारे अलग-अलग प्रश्न। हुँ।
जी।
बट ये तो भगवान की कृपा थी कि ये कॉन्फिडेंस था कि no I have to go ahead, no I have to do this very nicely ब्रह्मचर्य का पालन करना है और भगवान की भक्ति करनी है। और जैसे मैंने वो कहा था मेरे माता-पिता को कि भगवान कृष्ण आपका ख़्याल रखेंगे। मैं एक इंसिडेंट बताना चाहूँगा। रिसेंटली मेरे माता-पिता Karnataka आए थे, तो आते रहते हैं, तो हम उनसे मिलते हैं और थोड़ा घूमने जाते हैं यहाँ। तो जब आए थे तो अ, मैं अपने नानी गाँव गया था आफ्टर लॉन्ग टाइम। और ऐसे हुआ कि मेरे नानी ने बहुत सारे अपने रिलेटिव्स को बुला लिया और वो कह रही थी हमारा बच्चा स्वामी बन गया, आ जाओ, आ जाओ उनका दर्शन करो। <chuckles> और वो जो लोग जो मुझे पाल-पोस कर बड़ा किए थे, जो अ, जो अच्छे से मुझे खिलाते थे, जो बाइक पे घुमाने ले जाते थे, हाँ, वो सारे लोग आके मेरा पैर छू रहे हैं और वो दूर से प्रणाम कर रहे हैं।
<laughs> <chuckles>
और ऐसे भी एक दो 1-2 मेरे रिलेटिव्स थे वो कह रहे थे आप हमारे घर आइए, अपने चरण हमारे घर पे रखिए।
<laughs>
<chuckles> और एक चीज़ ऐसे हुआ कि हम भोजन किए लंच और उसके बाद सब बैठे थे, सारे रिलेटिव्स बैठे थे और मेरी माँ थी, मेरे पिताजी थे और तभी सारे रिलेटिव्स कहने लगे, सारे रिश्तेदार जो आए थे वो कहने लगे कि देखो हम तो खुश हैं कि तुम अभी अच्छा काम कर रहे हो, तुम अभी ये साधु का भे- साधु के भेष में हो, लेकिन अगर तुम घर पे रहते और माता-पिता की सेवा करते और फिर भक्ति करते तो हम बहुत खुश होते। हुँ। अभी उनका कौन देखभाल करेगा? और यहाँ आने से पहले यू नो कुछ हुआ था। तो कार में जब हम आ रहे थे माता-पिता, मेरा भाई, तो तभी ऐसी मस्ती-मस्ती में यू नो मेरा भाई कह रहा था कि जब से तुम गए हो ना घर से, एकदम घर में शांति है। <laughs> तो जस्ट ही वाज़ जोकिंग तो मैंने उसी चीज़ को कहा कि देखो अ, मेरा भाई और अ, माँ ऐसे कह रहे हैं कि जब से तुम घर से गए हो सब ठीक है।
<chuckles>
तो तभी मेरी माँ ने एक चीज़ कहा, तो सारे रिलेटिव्स पूछे अरे तुम ऐसे कैसे कह रहे हो? Why are you speaking like this? तो मेरी माँ ने कहा कि अ, अरे नहीं ऐसा नहीं है। What he is saying is कि वो जब छो- जब छोड़ के जा रहा था तो उन्होंने एक बात कहा था कि भगवान कृष्ण तुम्हारा ख़्याल रखेंगे। और मेरी माँ ने फुल कॉन्फिडेंस के साथ उस दिन कहा actually Krishna is taking care of us.
वाह!
भगवान कृष्ण हमारा जो भी चाहिए हमें सब कुछ दे रहे हैं। He is taking care of us. And this was a life transforming experience for me. I can not tell you जो उस दिन इतने गूज़बम्प्स आ रहे थे मुझे और इतना भगवान के प्रति फेथ इंक्रीज़ हुआ।
हुँ।
देखिए माँ के मुँह से ऐसा शब्द yes Krishna is taking care सामने ब्रह्मचारी बैठा बैठा है, वही जो बैठा बेटा जो स्पाइक करता था बालों को, अभी कुछ बाल है नहीं। <chuckles> सैफ्रन भगवे कपड़े में है, उसको देखकर कृष्ण के प्रति माँ ऐसे कह रही है, then you can just imagine कि भगवान कृष्ण कैसे माता-पिता का ख्याल रखते हैं। तो ये जो सारी चीजें हैं, this gave a lot of confidence. पहले तो बहुत सारे टॉन्ट्स थे, बट उसके बाद मैं देख रहा हूँ कि अभी जैसे मेरे रिलेटिव्स हो गए या मेरे माता-पिता हैं या you know, बाकी जो फ्रेंड्स हैं, तो they look up to me for something else. अभी कुछ प्रॉब्लम होता है तो कॉल करते हैं वो काउंसलिंग के लिए। So it has been a complete transformation, you know, in my, uh, in people's, in the way the people were behaving. एकदम कंप्लीट ट्रांसफॉर्मेशन हुआ। जो पहले जो गाली डालते थे वही लोग अभी प्रेस करते हैं, वही लोग ग्लोरीफाई करते हैं, हाँ तुम जो कर रहे हो अच्छा है, keep going. So this this how it was.
के लिए, क्योंकि और सबसे पहले तो आपकी माता श्री को और पिताश्री को हमारा दंडवत प्रणाम और बहुत बहुत नमन उनको कि ये इजी नहीं है प्रभु। अपने मन में जिसकी छवि रहती है, अपने पुत्र परिवार में जो लोग रहते हैं उनके प्रति हमारा बहुत प्रेम होता है और विशेष रूप से माता का पुत्र के प्रति बहुत प्रेम होता है। और इट इज़ लाइक मतलब अपने पुत्र को देना भगवत सेवा के लिए, समाज की सेवा के लिए, वो ईजी नहीं है। और कहीं ना कहीं सबके हृदय में ये बात होती है कि ये जो कर रहे हैं वो ईजी नहीं है, वो सबके बस की बात नहीं है और हर कोई नहीं कर सकता। अपनी इच्छाओं, अपनी आकांक्षाओं को एक सफल सुगम जीवन को छोड़कर पूरे अपने सेक्रीफाइस को कर कर भगवान के लिए अपने जीवन को समर्पित करना, इट इज़ नॉट ईजी. तो जो लोग हैं वो कहीं ना कहीं अपने heart of in heart they know, but कहीं ना कहीं वो औपचारिकता रूप से समाज में ऐसे प्रश्न आते हैं। बट भगवान की मेहरबानी से आपने, भगवान की कृपा से आपने बहुत अच्छी तरीके से उसे सुलझाया, भगवान ने आपको शक्ति दी। और किस प्रकार से आपने जिस प्रकार से ब्रह्मचारी आश्रम का चयन किया और उसके साथ साथ सभी कमेंट को भी लिया और उसके प्रति उसका जो सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी कि प्रभु आप भगवान की तरफ मुड़े और आपने कहा कि आप भगवान, आप माता पिता की सहायता करना, आप उनकी रक्षा करना। तो ये चीज जो है वो हम कहीं ना कहीं मिस कर देते हैं, क्योंकि यही चीज है जो वास्तविक में हमारे समर्पण को दिखाती है। जो डिपेंडेंसी होता है ना भगवान पर, जो हम लोग बोलते हैं, बात करते हैं, प्रीच भी करते हैं, पर ऐसे जब मौके आते हैं तब हमारे सरेंडर का, हमारे जो शरणागति है, हमारा जो विश्वास है, उसकी परीक्षा होती है कि इस समय पर क्या हम भगवान पर विश्वास रख सकते हैं। आपने एकदम उत्कृष्ट उदाहरण स्थापित किया उसका कि ऐसे जीवन के पड़ाव में भी आपने वही अपना मन रखा कि भगवान रक्षा करेंगे और भगवान आपकी सहायता करेंगे, और आपने अपने छोटे से परिवार को छोड़कर आज पूरे समाज को, पूरे जगत को अपना परिवार बनाया। तो बहुत बहुत धन्यवाद प्रभु इस मार्ग का चयन करने के लिए। और कितने लोगों के जीवन में आप, आप नहीं जानते हैं, जानते भी होंगे, लेकिन कितने ऐसे होंगे जो आप नहीं जानते हैं कि किन किन जीवन, जीवन में आप एक सकारात्मक ऊर्जा को संचित कर रहे हैं और उससे उनको प्रेरणा दे रहे हैं। तो हमें बहुत बहुत खुशी है इस बात की। और दर्शकों को बता दूं कि प्रभु जी ब्रह्मचारी बनने से पहले एमएनसी में काम करते थे। तो मुझे एक क्वेश्चन था प्रभु जी, V L, V L C I design engineering, उसके बारे में अगर आप थोड़ा सा बता सकें कि वो होता क्या है और किसके लिए, मतलब वो क्या होता है, कि किस काम में आता है वो?
ओके। सो बहुत सिंपल है, जो चिप डिज़ाइनिंग होता है ना, जो मोबाइल में आप चिप देखते हैं या फिर जो भी इलेक्ट्रॉनिक आई आइटम जो चिप देखते हैं, तो उसको डिज़ाइन करना।
जी।
हुँ, सो जो भी हाउ इट शुड वर्क उसका जो भी पैरामीटर्स चेक करना और वो सब। सो अभी तो ये बूमिंग फ़ील्ड है माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स क्योंकि ऐसा है कि अभी जो गैजेट्स है, जितना छोटा हो सके उतना छोटा बनाना है उसे।
हुँ। हुँ।
We have to make it more handy तो यही पूरा पूरा वर्ल्ड उस पे काम कर रहा है।
hmm.
तो ये बहुत बूमिंग फ़ील्ड है। तो मैंने जो चूज़ किया था कि हाँ VLSI and and a lot of money is there in this. <laughs> So
मतलब आपके करियर का करियर का भी आपने जो चयन किया था वो बहुत ही दूरदृष्टि थी आपकी उस समय और आज हम देख रहे हैं और क्या-क्या मतलब आपने छोड़ा है, वास्तव में आपने एक त्याग का जीवन जिया है और ये जो आपने बताया है विशेष रूप से अच्छा हुआ कि मैंने पूछा, क्या <laughs> इसमें भी आपका भविष्य जो था कितना उज्ज्वल था, वो छोड़कर भी आपने अ, ये चयन किया और यहाँ पर मार्गदर्शन दे रहे हैं प्रभु। थोड़ा-सा एक लास्ट सवाल पूछूँगा फिर चढ़ेंगे हमारे अगले पड़ाव पर जहाँ पे दर्शकों के लाइव प्रश्न लेंगे। तो आपने ये तो बता दिया कि आपने किस प्रकार से आप ट्रांसफ़ॉर्मेशन देखते हैं अपने जीवन में। अ, पर एक चीज़ होती है कि हमारे जीवन में हम पहले जो करते थे और जैसे आपने भक्ति में पहले से आपने बोला था कि अ, मैं भगवान कृष्ण की भक्ति <laughs> नहीं करूँगा या आध्यात्मिकता से जी तो कृष्ण भावनामृत में आने के बाद आध्यात्मिक दृष्टिकोण से आपको एक क्या बदलाव लगा? मतलब वो कैसे आंसर हुआ कि Krishna is the only uh, you know worshipable lord मतलब ऐसे तो हम सबकी पूजा करते ही हैं, बट वो जो एक कन्विक्शन होता है कि हाँ, ये भगवान यही है, वो आपको कभी ऐसा कन्विंस हो गया डेफिनिटली वो ब्रह्मचारी बनने से पहले ही हुआ होगा, बट वो पल को मैं याद करना चाहूँगा और आपकी स्मृतियाँ उससे बाँटना चाहूँगा।
एक चीज़ तो है कि जैसे हमारे भारतवर्ष में सनातन जो सनातन धर्म है हमारा, तो उसमें बहुत सारे देवी-देवता हैं और सब पूजनीय हैं। ऐसा ऐसा कुछ नहीं है कि वो पूजनीय नहीं है। लेकिन एक चीज़ है कि कई कई बार ऐसा होता है कि जो सेंटिमेंट जो चीज़ होती है ना, तो सेंटिमेंट के वजह से या इमोशन के वजह से हम हमें ऐसा लगता है कि हाँ, दिस पर्सनैलिटी सुप्रीम।
हुँ, हुँ।
तो ऐसे कई बार होता है, जैसे अभी भी मैं जब बात करता हूँ किसी से और पूछता हूँ, तो वो कहते हैं कि हाँ, ये जो है देवता, ये सुप्रीम है। अगर पूछो तो क्यों? क्योंकि मैं उनकी पूजा करता हूँ। <laughs> So I am connected. So कई बार ऐसे होता है कि ईगो बीच में आ जाता है, तो जो भी बचपन से हम सीखे हैं, यहाँ यहाँ-वहाँ देखे, जैसे मैं अपना उदाहरण देना चाहूँगा कि बचपन से ही हम ऐसे कुल में जन्म लिए जहाँ भगवान शिव की पूजा होती थी, तो हम भी करते थे। वैसे तो मैं वो जो संप्रदाय है या जो भी कहा जाता है, जो शिव शिव अ, संप्रदाय जो भी है, तो उसमें हमारा दीक्षा भी हुआ था, तो हम शिवलिंग की पूजा करते थे।
हुँ।
तो वो था, फिर उसके बाद मैं मुंबई में था, तो हर जगह पे हर नुक्कड़ में तो गण गणेश चतुर्थी होता है, गणेश चतुर्थी के दिन, तो बड़े-बड़े पंडाल लगाए जाते हैं और इतनी सुंदर मूर्तियाँ होती हैं। तो गणेश जी की हम पूजा करने लगे। ऐसे भी एक समय आया जब साईं बाबा की पूजा करने लगे।
तो हर मोड़ पे मैं ये देख रहा था कि कहीं न कहीं इमोशंस कनेक्टेड है।
हुँ।
And it is more of emotion, it is more of emotional, it is more of क्या कहते हैं सर्कमस्टेंशियल कह सकते हैं, कि हाँ, इस सिचुएशन में इनकी पूजा कर ली, उस सिचुएशन में उनकी पूजा कर ली। और कई बार ऐसा होता है कि कोई लाइफ में कुछ प्रॉब्लम आ गया और अगर कोई कहता है कि हाँ, ये प्रॉब्लम से अगर तुम्हें निकलना है तो इस देवता की पूजा कर लो, तो हो जाएगा। तो just to solve that problem we start getting into worship हाँ, अभी इनकी मैं पूजा करूँगा, फिर अभी इनकी, फिर इनकी, तो ये तो चलते रहता है।
hmm.
बट एक चीज़ जो मैंने सीखा ISKCON में आने के बाद, अंतर्राष्ट्रीय कृष्णा भावना संघ में आने के बाद, कि शास्त्र शास्त्र है ये जो प्रमाण, शास्त्र इज़ द प्रमाण। सो अगर हम शास्त्र को देखकर अगर डिसाइड करते हैं कि किसकी पूजा करनी है, किसकी आराधना करनी है, देन दैट इज़ परफेक्ट. तो जब मैंने ये समझा, तो मैं फिर पढ़ने लगा भगवद गीता। और अभी ऐसा है कि भगवद गीता को कोई डिनाई नहीं कर सकता। आप किसी को भी ले लो हिंदू हिंदू या सनातनी सनातन धर्म में, कोई ऐसा नहीं कह सकता कि हाँ, Bhagavad Gita I don't no I don't believe in Bhagavad Gita या हम भगवद गीता को रेफरेंस नहीं मानते, तो ऐसा तो कोई कह नहीं सकता।
हुँ।
और अगर कोई भगवद गीता पढ़ेगा तो क्लियरली हर पेज में हमें ये देख देखने मिलता है कि कैसे भगवान कृष्ण ही है जो सुप्रीम है। हुँ। जैसे भगवान कहते हैं 7वें अ, अध्याय 7वें श्लोक में हुँ, या 7-7 मत्तः परतरम नान्यत् किंचिदस्ति धनंजय मयि सर्वमिदं प्रोक्तम सूत्रे मणिगण इव। तो भगवान क्लियरली कह रहे हैं, मत्तः परतरम न अन्यत्, मेरे ऊपर और कोई नहीं है। हुँ। और अभी शायद ऐसे लोग कहें कि लेकिन भगवान ने कहाँ कहा है कि यू नो इनकी पूजा मत करो, उनकी पूजा मत करो, केवल मेरी पूजा करो। ऐसे तो कई बार कहते हैं लोग, नो इमोशंस जब इमोशंस एकदम ज़्यादा हो जाते हैं तो कहते हैं, नहीं, नहीं भगवान ने कहाँ कहा है? तो भगवान ने कहा है 18 चैप्टर श्लोका 66 सर्वधर्मान परित्यज्य माम एकम शरणं व्रज अहम त्वाम सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः। तो क्लियरली भगवान कह रहे हैं कि माम एकम, माम एकम शरणं व्रज, you just surrender on to me. और इस उसके एक श्लोक पहले 1865 भगवान भगवान क्लियरली कह रहे हैं, मन मना भव मद्भक्तो मद्याजी माम नमस्कुरु।
जी।
भगवान कह रहे हैं कि मेरे बारे में सोचो, मेरी आराधना करो, मेरी भक्त बनो और मुझे नमस्कार करो। तो अभी इससे ज़्यादा क्लैरिटी और क्या चाहिए?
<chuckles> जी।
और अगर और बाकी शास्त्र पढ़ेंगे हम, बाकी पुराण पढ़ेंगे, तो उसमें तो सारे देवी-देवता जो है, सारे भगवान कृष्ण की आराधना करते हैं। जैसा भागवतम हो गया या कोई पुराण हो गया, पद्म पुराण, विष्णु पुराण, सारे जो देवी-देवता हैं वो भगवान कृष्ण की आराधना कर रहे हैं। लेकिन एक जो मिस्टेक हो जाती है ना, भले वो प्रीचर्स के द्वारा हो या जो लोग सुन रहे हैं उनके द्वारा हो, वो ये समझ लेते हैं कि ठीक है भगवान कृष्ण है, ही इज़ द सुप्रीम और he is real and everyone else is false, बाकी सब जो है मिथ्या है। तो इट्स नॉट लाइक दैट.
हुँ, हुँ।
भगवान कृष्ण सुप्रीम है और जो बाकी देवी-देवता है, ये सारे तो उनके पार्षद है ना।
And all of them they are helping him for what?
hmm.
ये पूरा जो विश्व है उनके एडमिनिस्ट्रेशन के लिए हेल्प कर रहे हैं। जस्ट सोचिए अगर सूर्य भगवान नहीं है, if Lord Surya is not there, then how can this world work, right? So everyone has their own role.
hmm.
तो इसका मतलब ये नहीं हुआ कि वो पूजनीय नहीं है, दे आर वर्शिपेबल. लेकिन जब भगवान कृष्ण से कंपेयर करते तो वो खुद कह रहे हैं, यस भगवान Krishna is supreme, so he is the supreme personality of Godhead.
Got it.
तो जब मैं ये सब शास्त्र पढ़ने लगा तो मुझे जो बचपन में जैसे मैंने कहा कि वो जो जिज्ञासा थी कि एक कोई होना चाहिए, वन गॉड, तो वो क्लैरिफाई हुआ भगवत गीता से और श्रीमद् भागवतम से कि भगवान कृष्ण ही वो सुप्रीम है।
हुँ।
बस फिर वहाँ से worshipping the Lord and having that firm faith, एक अलग दृढ़ निश्चय हुआ कि यस भगवान कृष्ण इज़ सुप्रीम. और जैसे जैसे हम भक्ति कर रहे हैं तो ये तो और भी क्लैरिफाई होते जा रहा है कि कैसे भगवान कृष्ण सुप्रीम है।
जी, बहुत-बहुत धन्यवाद प्रभु। और जैसा आपने बताया कि हमारा कोई उद्देश्य नहीं है और ऐसी कोई मंशा भी नहीं है। आप जिन भी देवी-देवता की पूजा करते हैं आप करें, बट मैं सिर्फ़ इतना कहना चाहूँगा कि अ, जब उनकी पूजा करते हैं तो उसके पीछे जो हमारा जो मोटिव होता है, उसके पीछे हम जो क्यों करते हैं, उसको अगर थोड़ा-सा खंगाल ले, उसको थोड़ा-सा अगर देख ले और उनसे पास जिनकी भी आप पूजा करते हैं उनसे ये याचना लेकर जाए कि हमारे लिए जो उचित है, हमारे लिए जो सही है, वो आप हमें दीजिए। और एक गिव एंड टेक वाला रिलेशनशिप ना रखें तो मैं समझता हूँ कि सभी अ, जगह से आपको एक ही मार्ग मिलेगा और वो कृष्ण भावनामृत का मार्ग होगा, क्योंकि यही भगवान का उद्देश्य भी है और भगवान का यही भगवान का अ, आदेश भी है भगवद गीता के माध्यम से। तो बहुत-बहुत धन्यवाद प्रभु जी। और मैं समझता हूँ कि हमारे इस वार्तालाप में बहुत सारे लोगों को बहुत सारी चीज़ें सीखने मिली है, समझने मिली है और एक ओवरऑल अगर निष्कर्ष निकालूं तो जो हायर टेस्ट की हम बात करते हैं वो आपने अपने जीवन में अनुभव किया है। उसके सामने जो सभी रस है इस दुनिया में, जो अभी एक लालायितता के भरे अ, मन से हम देखते हैं और एक लौल्यम होता है उनके प्रति, वो सारे रस नीरस हो जाते हैं जब आप राधा रास बिहारी के संपर्क में आते हैं, क्योंकि हमारे भगवान जो हैं वो सभी रसों के भोक्ता है और उनके पास सभी रस हैं। जब उनका रस मिलता है तो दुनिया के सारे रस फीके लगते हैं। यही आपके जीवन की अ, निष्कर्षता में मैं समझ सकता हूँ। तो बहुत-बहुत धन्यवाद प्रभु जी हमसे अ, बात करने के लिए और अपने जीवन के इस विवरण को हमारे सामने रखने के लिए। अ, समय हो चला है हमारे अगले पड़ाव का, जहाँ पर कुछ दर्शकों के अ, उज्ज्वलित प्रश्न है जो उनके मन को बहुत ही अ, पीड़ा दे रहे हैं <laughs> और समाधान चाहते हैं, उनके प्रश्न लेंगे और आपसे उनके समुचित उत्तर आएँगे। तो सबसे पहला जो प्रश्न आज के लिए आ रहा है वो है प्रीति जी का प्रश्न है, हरे कृष्णा प्रभु जी, प्रीति फ्रॉम अहमदाबाद, मैं भक्ति करती हूँ बट सीरियसली नहीं कर पाती हूँ, तो क्या करना चाहिए?
तो ये बहुत फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन है, मैं बहुत सारे भक्त पूछते हैं। कई बार तो हमारे जीवन में भी ऐसे हो जाता है कि कभी-कभी वो सीरियसनेस चला जाता है। हम्म।
तो वन थिंग इज़ देयर, जैसे मैं एक प्रवचन में सुन रहा था कि अगर वो हमें वो अर्जेंसी फैक्टर समझ जाए, if you understand the urgency factor, automatically फिर हम सीरियस हो जाते हैं। जैसे हमें देखना देखा होगा, जैसे इंजीनियरिंग हो या कोई भी प्रोफेशनल कोर्स हो, अगर एग्जाम कल है तो देखेंगे कि एक दिन पहले ऑटोमेटिकली सब सीरियस हो जाते हैं, सारे बच्चे सीरियस हो जाते हैं, पूरा रात भर बैठ के पढ़ेंगे, नोट्स बनाएँगे। कभी-कभी तो ऐसा भी प्लान होता है, हाँ 5 चैप्टर 5 आवर्स, एक ही घंटे में एक चैप्टर खत्म करना है। तभी भले कॉल आ जाए या कोई बुलाने आए पार्टी के लिए, तभी हम बिल्कुल डिस्ट्रैक्ट नहीं होंगे, क्योंकि तभी उस स्टूडेंट को समझ आता है कि अर्जेंसी फैक्टर, कल एग्जाम है और अभी नहीं पढ़ूँगा तो आई विल फेल, तो ये क्लियर हो जाता है।
हुँ।
Then he becomes very serious. उसी तरह हमारे जीवन में भी हम देखते हैं कि फाइनल एग्जाम इज देयर. Parikshit Maharaj को फाइनल एग्जाम के बारे में पता चला 7 दिन पहले। उनको पता चला कि हाँ तुम्हारा फाइनल एग्जाम 7 दिन बाद है, प्रिपेयर कर लो।
हुँ।
तो परीक्षित महाराज क्या किए, तो वो जो 7 दिन एकदम इंटेंस भक्ति किए, वो शुकदेव गोस्वामी से सुने भागवत, और इतने अच्छे फोकस से सुने कि वो सुन भी रहे थे, प्रश्न भी पूछ रहे थे, एंड इज एनलाइटेंड कंप्लीटली। तो जो सीरियसनेस फैक्टर है वो ऑटोमेटिकली आता है जब अर्जेंसी समझे हम। हम्म। और जैसे हमारे फाइनल एग्जाम की बात कर रहा हूं मैं, दैट इज डेथ, मृत्यु। अगर हमें ये स-, अगर रियलाइज हो जाए कि it can come any time. मैं अपने, मैं अपने प्रवचनों में भी बहुत बार कहता हूँ कि जब हम जन्म लिए तो मैन्युफैक्चरिंग डेट तो स्टैम्प हो गया और हम सेलिब्रेट भी करते हैं, हैप्पी बर्थडे टू यू। <laughs> लेकिन हमें ये भी जानना है कि उसके साथ-साथ उस मैन्युफैक्चरिंग डेट के नीचे ही एक्सपायरी डेट भी लिखा हुआ है, वो भी स्टैम्प किया जाता है।
हुँ।
लेकिन परीक्षित महाराज को 7 दिन पहले समझ गया, लेकिन हमें ये नहीं पता, वी डोंट नो कि वो क्या है। So it can be now, it can be later, और it can be after some time, कई वर्षों बाद, बट पता नहीं ना, वी डोंट नो. तो thinking about the final exam, final exam के बारे में जब मेडिटेट करेंगे, ऑटोमेटिकली यू विल बिकम सीरियस. जब मैं M.Tech कर रहा था तो मेरे एक मुस्लिम फ्रेंड थे, तो वो मुझे कह रहे थे कि जब वो नमाज पढ़ते हैं, जो जब जाते हैं नमाज पढ़ने, तो कई ऐसे लोग होते हैं जो नमाज पढ़ने के बाद अपने कब्र पे मेडिटेट करते हैं, और वो कह रहे थे कि वो रोने लग जाते हैं।
ओह!
तो मैं ये सोच रहा था कि हम तो ऐसे ज्यादा मेडिटेट करते नहीं है, बट स्टिल एक चीज होना चाहिए कि yes, death can come any time, goal of life is to attain Krishna eternal service, भगवान की सेवा जो नित्य सेवा है उसमें सम्मिलित होना है। बट देन अभी तक मैं ब-, नो, क्या मैं उसके पास बढ़ा हूँ? Am I moving towards that? क्या मैं उस, उस तरफ जा रहा हूँ, गोल की तरफ? और आंसर मोस्टली आएगा नो, नहीं। So at that time understanding the urgency factor, automatically the person become serious. ये है फर्स्ट, अंडरस्टैंडिंग द अर्जेंसी फैक्टर।
हुँ।
दूसरा है कि हमें ऐसे भक्तों का संग करना चाहिए जो सीरियस है।
जैसे जस्ट उदाहरणार्थ अगर कोई भक्त है और आप जाके बोल रहे हो कि आज मैंने अपना सोलह माला नहीं किया है और दूसरा भक्त कहता है अरे छोड़ो यार तो कल कर लेंगे, मैंने भी नहीं किया, उसमें क्या हुआ।
<laughs>
This is called as poison, इसको कहते हैं विष। This is not a good association. But then अगर कोई सीरियस एसोसिएशन है हमारा, ऑटोमेटिकली क्या होगा कि जैसे ही हम कहते हैं कि मेरी भक्ति ठीक नहीं हो रही, तो वो बताएँगे हमें यू आर एक्चुअली डिग्रेडिंग, ना तुम नीचे जा रहे हो, रिग्रेसिंग, आप नीचे आ रहे हो भक्ति में, यू शुड बिकम सीरियस, आप सीरियस हो जाइए, आप तीव्रता से भक्ति कीजिए। देखिए मैंने ये पढ़ा, मैंने ये सुना, एंड देन ऐसे सो सीरियस एसोसिएशन में क्या होगा, ऑटोमेटिकली हमें वो प्रेरणा मिलेगी कि हाँ मुझे, मुझे भी सीरियसली भक्ति करना है, तो वो प्रेरणा से ऑटोमेटिकली हम कर पाएँगे। ये दूसरा। तीसरा है भगवान से प्रार्थना करना। जब, जब हमें ये समझ आ रहा है तो बहुत अच्छा प्रश्न है ये, तो शायद एक माता जी, हम्म, प्रीति माता जी, उनका धन्यवाद कहना चाहूँगा और कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूँगा कि आपको पता चल रहा है कि आप सीरियस नहीं हो पा रहे। तो ये समझना यही बहुत बड़ी बात है। कई बार तो लोगों को समझ ही नहीं आता कि वो सीरियस नहीं हो पा रहे या भक्ति में आगे नहीं बढ़ पा रहे। जब, जब हमें ये समझ आ रहा है कि हम सीरियस नहीं हो पा रहे, तो बस भगवान के सामने जाना है और प्रार्थना करना है कि प्लीज मेक मी सीरियस, मैं भक्ति में सीरियस होना चाहती हूँ, आप मेरी मदद कीजिए। I always say advancement in Krishna consciousness is just one prayer away. Just भगवान से प्रार्थना कीजिए and automatically it will happen. तो थ्री थिंग्स. फर्स्ट, अर्जेंसी, हमें ये रियलाइज करना है कि मृत्यु कभी भी आ सकती है। सेकंड इज सीरियस एसोसिएशन, ऐसे भक्तों का संग करना चाहिए जो भक्ति में सीरियस है। और थर्ड, भगवान से प्रार्थना करना चाहिए कि मैं भक्ति में आगे नहीं बढ़ पा रहा हूँ या बढ़ पा रही हूँ, आप मेरी मदद कीजिए, आप ही है जो मेरी मदद कर सकते हैं, बस दिस विल वर्क.
हम्म। जी। जी, बहुत-बहुत धन्यवाद और बढ़ना चाहूँगा अगले प्रश्न की ओर। थोड़ा-सा रिक्वेस्ट करूँगा प्रभु जी आपको, क्योंकि आपके पास ज्ञान का भंडार है और थोड़ा-सा संक्षिप्त में उत्तर देंगे तो हम ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों को ले सकते हैं।
जरूर।
अ, अगला प्रश्न है जितेंद्र गोसाई जी का प्रश्न है, हरे कृष्णा प्रभु जी दंडवत प्रणाम। In ISKCON we follow the Radha Dashyam Bhav, Manjari Bhav, but names given to the devotees after the diksha are mostly related to Krishna Das. Please help understand this. <laughs> तो इनका ऐसा, आ, वही।
इसका तो सिंपल, इसका तो सिंपल आंसर है कि जब तक हम शक्तिमान को नहीं समझेंगे तो शक्ति का पालन कैसे करेंगे।
हम्म।
हम्म। तो सबसे पहले हमें ये समझ, सबसे पहले तो हमें कृष्ण दास बनना है और कृष्ण की कृपा से बाकी जो आप कह रहे हो वो हो जाएगा। तो सबसे पहले हमें एक्सेप्ट करना है, क्योंकि अभी तक हम ये एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे होल हार्टेडली कि मैं अभी दास हूँ। हम्म। अभी किसका दास हूँ बाद में आएगा क्वेश्चन। मैं दास हूँ भगवान का, ये तो पहले क्लियर होना चाहिए, उसके बाद ये जो बाकी है तो ऑटोमेटिकली हो जाएगा। तो पहले हम फर्स्ट स्टैंडर्ड में तो आ जाएं, फिर उसके बाद हम पीएचडी के बारे में बात करेंगे।
<laughs> वेल सेड प्रभु जी, बहुत बहुत धन्यवाद। अ, बढ़ना चाहूँगा आगे और ले लूँगा अगला प्रश्न।
कृष्णदास जी का प्रश्न है, प्रभु जी मैं डिप्रेशन से जूझ रहा हूँ। मैं हरे कृष्णा, एक बहुत ही निराशावादी अ, अभी दौर से गुजर रहे हैं जहाँ पे वो तनाव से गुजर रहे हैं और उनमें आपकी सहायता चाहते हैं कि कैसे वो तनाव से बाहर निकल सकें।
सबसे पहले तो देखिए डिप्रेशन में क्या होता है वो समझिए। डिप्रेशन में गोल दिखाई नहीं देता कि आगे क्या करना है।
हम्म।
डिप्रेशन का एंटायर डेफिनेशन ही ये है कि गोल क्लियर नहीं है। तो किसी भक्त की सहायता से गोल क्लियर कीजिए कि करना क्या है नेक्स्ट। और, और एक चीज़ है, दूसरी चीज़, डिप्रेशन में नॉर्मली हम तामसिक गुण में रहते हैं, इग्नोरेंस में रहते हैं, तभी ज्यादा कुछ घुसेगा नहीं भेजे में। It will not get into our entire existence, you know, will not be able to understand.
hmm. hmm.
तो उस समय क्या करना चाहिए, प्रवचन सुनना चाहिए और भगवान का नाम लेना चाहिए और भक्तों के संग में मंदिर में बैठकर ना भगवान की सेवा करनी चाहिए। तो जब ये एटमॉस्फेयर जब चेंज होगा तो ऑटोमेटिकली आपको प्रेरणा मिलेगी, हाँ मुझे और भक्ति करनी है। और जैसे ही आप भक्ति करने लगेंगे अच्छे से, ये जो तामसिक जो मोड है, तामसिक गुण जो है वो कम होते जाएगा, ग्लो गोल क्लियर होते जाएगा और ऑटोमेटिकली वो डिप्रेशन स्टेट से निकल सकते हैं। तो please take help of some devotee और गोल क्लियर कीजिए और भक्ति अच्छे से कीजिए, भगवान से प्रार्थना कीजिए, भक्ति अच्छे से कीजिए भक्तों के संग में। ऑटोमेटिकली जब वो लाइट आएगा तो ये सब क्लियर हो जाएगा। हरे कृष्णा।
जी, जी। अ, बहुत अच्छे से कहा प्रभु जी आपने, और ये बहुत आवश्यक होता है क्योंकि जब तनाव में होते हैं ना तो व्यक्ति अपनी एक दुनिया को क्रिएट करता है, एक एक्सटर्नल वर्ल्ड होता है और उसके साथ-साथ उसके माइंड में भी अपना एक दुनिया चलता है और उसमें अधिकतर समय वो ये पसंद करता है कि वो किसी से जुड़े नहीं, किसी से मिले नहीं, किसी से बात नहीं करना है और अपना ही एक जीवन जीता रहता है।
करेक्ट,
तो उसमें बहुत आवश्यक है कि कोई ऐसा मित्र, वो भक्त हो, कदाच ऐसा हो सकता है कि भक्त ना भी मिले, पर ये बहुत आवश्यक है कि वो किसी ना किसी से बात करे, अपने दिल को खोले और अपने दिल में जो कुछ भी है वो उसका, अ, वहां से आदान-प्रदान हो तो वो थोड़ा-सा बाहर निकल के खुलकर, अ, बाहर आ सकता है।
करेक्ट,
तो बहुत-बहुत धन्यवाद प्रभु जी, और बढ़ना चाहूंगा आगे और लेंगे आज का अगला प्रश्न।
करेक्ट, यस,
विन जी का प्रश्न है, हरे कृष्णा प्रभु जी, I have habit of waking up late, I can't attend the Mangal Aarti, please guide me, and also I am worried about my career, it distract me from doing bhakti. ये जानना चाहते हैं कि ये जल्दी नहीं उठ पाते हैं, मंगल आरती अटेंड करनी चाहिए पर नहीं कर पाते हैं, और मार्गदर्शन चाहते हैं और कहते हैं कि अपने भविष्य को लेकर भी बहुत ज़्यादा चिंतित है और ये सब डिस्ट्रैक्शन मानते हैं इसको और उसके कारण वो भक्ति में मन नहीं लगा पा रहे हैं।
ओके। तो सबसे पहले सुबह जल्दी उठने का रहस्य, हम्म, जल्दी सो जाइए।
<laughs>
<laughs> सो जल्दी सोने का प्रयास कीजिए। और, और एक चीज़ है कि जो डिनर लेते हैं हम, अगर जितना लाइट ले पाए तो दैट विल हेल्प.
हम्म।
जितना हम लाइट डिनर लेंगे तो उतना हमें वो सहायता करेगा सुबह जल्दी उठने में। और ऐसे कोई बड़ी सिस्टम होना चाहिए। अगर आपका कोई ऐसा मित्र है जो भक्त है या जो भी मित्र है, जैसे जो दो स्टूडेंट्स होते हैं तो बड़ी बना लेते हैं। तो बड़ी सिस्टम ये है कि वो अगर वो उठते हैं तो आपको कॉल करेंगे, और आप उठते हैं तो आप उनको कॉल कीजिए।
हम्म।
तो इस बड़ी सिस्टम से आप जल्दी उठ पाएंगे।
और सोने से पहले प्रार्थना करके सोइए कि ओ भगवान मैं आपकी मंगल आरती अटेंड करना चाहता हूँ, please help me, please wake me. You never know Krishna आ जाएँगे उठाने के लिए। <laughs> और दूसरी चीज़ जो आप पूछ रहे हैं, I am worried about my career.
<laughs>
तो ये ये तो ज़ा ज़ाहिर-सी बात है कि वो हमेशा एक भय रहेगा कि क्या होगा आगे। इट्स कॉल्ड इंग्लिश में कहते हैं फ़ियर ऑफ अननोन। हुँ। तो एक चीज़ जो भगवद गीता में लगभग हर एक अध्याय में दिया गया है कि आप अपना बेस्ट दीजिए, give your 100% hmm.
हुँ। Hmm.
And leave the rest to the Lord, Lord will take care. Yes, result जो है उस पे ज़्यादा टेंशन नहीं लेना चाहिए।
hmm.
जैसे अभी कल इंटरव्यू देने जा रहे हैं और आज बैठ के सोच रहा है बंदा कि पता नहीं मैं इंटरव्यू क्रैक कर पाऊँगा कि नहीं, पता नहीं कितनी सैलरी मिलेगी, क्या पैकेज होगा। अरे पहले पढ़ाई कर लो, पहले क करियर प्रिपेयर करो, just prepare for the interview. हुँ। तो सिमिलरली जैसे जो भी आप चूज़ कर रहे हैं, तो just give your 100% in that. Hmm, give your 100% and don't worry about the result. इसको कहते हैं कि भगवद गीता के प्रिंसिपल को फॉलो करना। और if you are following then automatically things will happen. And it distracts me from doing bhakti. एक चीज़ हमेशा अ अ, याद करना चाहिए हमें और हमेशा गौर रखना चाहिए इस पे कि अगर हम अपने करियर में आगे बढ़ रहे हैं और साथ-साथ अगर हम भक्ति कर रहे हैं, automatically others who are there they will get inspired. At least ये मेरे अपने जीवन में मैंने देखा है कि जैसे मैं क्लास में टॉप करता था या इवन मेरे ऑफिस में जब मैं अच्छे से जॉब कर पा रहा था, तो जो बाकी जो लोग हैं वो सारे इंस्पायर्ड हो जाते थे।
हुँ।
तो आपका जो स्टडीज़ है वो भी एक्चुअली भक्ति में कन्वर्ट हो सकता है अगर आपका गोल ये है तो, कि मैं ये स्टडीज़ अच्छे से करूँगा, मैं पढ़ाई अच्छे से करूँगा, मैं अपना करियर बना लूँगा अच्छे से, so that I can inspire people, मैं प्रचार कर पाऊँगा अच्छे से और प्रचार कार्य के लिए मैं अच्छे से करना चाहता हूँ।
हुँ।
तो आप सोचिए कि आपका जो स्टडीज़ है, जो करियर है, that will also get converted into devotional service और will get spiritualized. So please do it, all the best.
जी, जी। अ, एक छोटी-सी बात कहना चाहूँगा, हालाँकि आवश्यकता नहीं है, बट सुबह उठने की बात है, उसमें अगर आपकी अनुमति हो तो एक छोटी-सी बात इनसे कहना चाहूँगा कि अ, ये जो सुबह उठने वाली बात है ना, मेरा पर्सनल भी एक्सपीरियंस ऐसा रहा है, मैं भी बहुत लेट उठता था, पर ऐसा बताया जाता है कि अगर आप सुबह उठना चाहते हैं, तो जैसा प्रभु जी ने बताया जल्दी सोना है, बट जो सुबह का उठने का जो टारगेट है ना, अगर आप 8 बजे उठते हैं, तो पहले उसको छोटा-छोटा करके कम कीजिए, फिर 7:30 कीजिए, फिर 7 कीजिए।
Yes, yes, please, please.
अगर आप एक ही दिन सोचेंगे कि मैं सुबह 4 बजे उठूँगा, तो हो सकता है 1-2 दिन उठ भी जाए, फिर तीसरे दिन नहीं उठ पाएँगे, क्योंकि वो थोड़ा-सा अगर टारगेट छोटा-छोटा रखेंगे, फिर धीरे-धीरे करके आगे बढ़ेंगे तो वो आसानी होगी, मतलब ग्रेजुअल प्रोग्रेस होता है, उससे आपको फ़ायदा हो सकता है।
Correct, correct, correct. Correct. Correct, correct, correct.
जी, आगे बढ़ना चाहूँगा और लेना चाहूँगा अगला प्रश्न। चंद्रिका जी का प्रश्न है, Hare Krishna Prabhu ji, when one falls from the bhakti, how does one pick themselves up and get back on track? How does one keep the faith and prevent from falling? जब कभी-कभी ऐसा लगता है कि इससे जुड़ा हुआ ही था कि सीरियस नहीं है, या कभी ऐसा लगता है कि हमारा पतन हो चुका है, नॉट एग्जैक्टली पतन, but we are not able to follow the standard, वो हो सकता है ऐसा लगने लगे, तो क्या करना चाहिए ताकि हम अपने आप को वापस से अपलिफ्ट कर सके और फिर से न गिरे, उसका ध्यान क्या-क्या प्रिकॉशन लेने चाहिए?
हुँ।
जैसा अभी हम चल रहे हैं, suppose you know we are walking on the road <clears throat> और अगर हम गिरते हैं तो दो तरीके हैं उठने के। एक है कि अपने बल से उठो हम्म, और दूसरा है कि किसी का हाथ थामो और उठो। हम्म, तो अपने बल से उठना अ, कैसे संभव है भक्ति में? तो अच्छे से प्रयास करना चाहिए कि जो करे थे, क्योंकि प्रोसेस चेंज नहीं होने वाला है। पद्धति जो है, जो प्रोसेस है, ये चेंज नहीं होगी। प्रोसेस तो वही है कि हरे कृष्ण महामंत्र का जप करना है, भगवान के बारे में श्रवण करना है हम्म, और भगवान के बारे में कीर्तन करना है।
हम्म।
ये तो चेंज नहीं होने वाला है। और भक्तों के संग में रहना है। कई बार कई बार हमें ऐसा लगता है कि हमारा फॉल डाउन हो गया है, हमारा पतन हो गया है, क्योंकि हम भक्तों के संग में नहीं रहते। जब भक्तों के संग में जाएँगे at least once in a week, at least once in a week, सप्ताह में एक बार एटलीस्ट मंदिर में जाना चाहिए, भक्तों का संग करना चाहिए, उनसे सुनना चाहिए, उनसे बात करना चाहिए, अपने दिल की बात शेयर करनी चाहिए और Hare Krsna TV देखना चाहिए। <laughs> विल विल गेट प्रेरणा, बहुत सारे भक्त ना हमें प्रेरणा दे सकते हैं। और दूसरी चीज है कि ऐसे कई बार होगा कि हमारे में उतना श-, उतनी शक्ति नहीं होगी खुद से उठने के लिए, तो तभी किसी भक्त का सहारा लेना चाहिए। जैसे अभी हम सपोज जमीन पे गिरे हुए हैं तो किसी भक्त, किसी, किसी इंसान का सहारा लेके उठना चाहिए। तो उसी तरह ऐसा कोई व्यक्ति होना चाहिए हमारे जीवन में, जब भी हम किसी क्रिटिकल फेज से गुजर रहे हो, उस समय उनकी याद आए और तुरंत उनको कॉल किया जाए या फिर उनका हेल्प, हेल्प लिया जाए या उनसे पर्सनली बात किया जाए और उनसे पूछा जाए कि करना क्या है, what should I do, and फिर फॉलो करना चाहिए। So when we fall, either you get up by yourself by doing nice bhakti, if you feel कि नहीं मेरे में बल नहीं है तो किसी का हाथ थामिए और उठिए। और ऐसे कई भक्त है ISKCON में, कई वरिष्ठ भक्त है जो हेल्प करने के लिए आतुर है। So you can take help, you can take help. And how does one keep the faith and prevent from falling? Do nice devotional service every day, हर दिन जप अच्छे से होना चाहिए। नॉर्मली ये जप जो हरे कृष्ण महामंत्र का जप है, बहुत डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं हम, तो प्रयास करना चाहिए कि हम अच्छे से सुन पाए नाम को, नाम का उच्चारण कर पाए और अच्छे से उसको सुन पाए। We should try our best. Maybe 108 times जो हम करते हैं एक माला में, शायद 2-3 बार अच्छे से सुन लें या 10 बार, 20 बार। और जैसे ही जैसे हम आगे बढ़ेंगे और अच्छे से भगवान से प्रार्थना करके जप करेंगे तो वो इंक्रीज होते जाएगा। Numbers will go on increasing and our faith will also keep increasing. So अगर महामंत्र का जप ठीक से चल रहा है और श्रवणम ठीक से चल रहा है, भगवान के बारे में हम सुन रहे हैं, कथा सुन रहे हैं, उनके टीचिंग्स को सुन रहे हैं अच्छे से, तो automatically will you know have that faith and never leave association of devotees. भक्तों का संग कभी नहीं छोड़ना चाहिए, तो फेथ तो रहेगा ही हमेशा।
हम्म।
हरे कृष्णा।
जी, जी, बहुत बहुत धन्यवाद। और आपने जो भी बताया वो सब कुछ, सब कुछ करने के लिए सबसे पहले हमें ये इच्छा जागृत करनी पड़ेगी कि हम अगर गिरे हैं तो हमें उठना है। अगर वहाँ पे पड़े रहे, पड़े रहने की कोशिश करेंगे तो कोई हाथ दे या पूरा उठा ले तो भी नहीं उठ पाएंगे।
करेक्ट। <laughs>
जी, आ, बढ़ना चाहूंगा आगे और ल-, लेंगे आज का अगला प्रश्न।
अर्जुन जी का प्रश्न है, Prabhu ji my hostel environment is very unfavourable for bhakti, what should I do? Hostel में रहते हैं और वातावरण ऐसा नहीं है कि भक्ति के लिए सहायक हो, तो आप क्या मार्गदर्शन देना चाहेंगे इनको?
तो जैसे मैं भी हॉस्टल में था, ऑलमोस्ट वन एंड हाफ इयर्स मेरे M.Tech के टाइम पे, जैसे ही 9 बज जाता था तो ऐसा लगता है कि हॉस्टल में सुबह हो गई है। रात के 9 बजे ऐसा लगता था कि सुबह हो गई है। सब पार्टी स्टार्ट हो जाती थी, गाने, सब लाइट्स और सब कुछ। बट एक चीज़ है कि एक डिटर्मिनेशन होना चाहिए, एक दृढ़ निश्चय होना चाहिए मन में कि मुझे करना है भक्ति, आई वांट टू डू. तो ऐसे कई टाइम स्लॉट्स होंगे हॉस्टल में जब नो, खाली होगा हॉस्टल या फिर लोग सोए रहेंगे या something which is not distracting, you will find a slot, I am sure एक स्लॉट तो ऐसा होगा, मे बी अर्ली मॉर्निंग हो जाए या लेट नाइट हो जाए, दोपहर का समय हो जाए, और उस टाइम पे हमें जप करना चाहिए। और अधिक से अधिक हमें प्रयास करना चाहिए कि हम भक्तों का संग करें, एटलीस्ट ऑनलाइन करें, फिजिकल अगर नहीं है तो ऑनलाइन करें। अगर हम श्रवण ठीक से कर रहे हैं, ऑनलाइन हो या फिजिकल हो, तो एक प्रेरणा मिलती रहेगी और वो टाइम स्लॉट जो है, खाली टाइम स्लॉट, वो कैसे ना कैसे हम ढूंढ लेंगे। Somehow or the other will find it out. So I would request you कि वो जो भी डिस्ट्रैक्टिंग टाइम है हॉस्टल का, वही आप देख पा रहे हैं, लेकिन वो खाली जो स्लॉट है वो भी रहेगा। Now try to search that and in that slot you do it. जैसे मेरे लिए जब मैं हॉस्टल में था तो for me the empty slot was morning six o'clock, five o'clock to seven o'clock. तो कोई, क्योंकि लोग सोते थे 5 बजे, तो no it was all peaceful. 5 to 7 o'clock मैं अपना जप कर लेता था, मंगल आरती, रीडिंग, हियरिंग, फिर बस उसके बाद सब जग जाते थे, फिर सबके साथ जाओ ब्रेकफास्ट के लिए, have a nice time. <laughs> तो इन दिस वे ना ही आप किसी को अवॉइड कर रहे हो और उसके साथ-साथ आपका भक्ति भी हो रहा है। Hope this helps. Hare Krishna.
जी जी, बहुत बहुत व्यवहार आंसर था प्रभु, थैंक यू सो मच। बढ़ना चाहेंगे अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आ रहा है, अरे आया नहीं अभी तक, आ गया। सुष्मिता जी का प्रश्न है, हाँ, हाँ, Hare Krishna, if we fasting on Mahadwadashi then can we eat rice on the Ekadashi?
तो ये एकादशी द्वादशी का ज़्यादा टेंशन नहीं लेना चाहिए। वैष्णव कैलेंडर देखिए, जो पारण टाइम है अच्छे से खाइए। <laughs> हरे कृष्णा। <laughs>
जी। <laughs> जी, बहुत बहुत धन्यवाद। बढ़ेंगे आगे और लेंगे अगला प्रश्न। प्रश्नों का चयन होने में थोड़ा सा विलंब हो रहा है, बहुत सारे प्रश्न हैं ना, किसके लें किसके नहीं लें। <laughs> श्रुति पारिक का प्रश्न है, how to Hare Krishna, how to develop the intense faith for Krishna? भगवान के प्रति दृढ़ विश्वास को कैसे बढ़ाया जा सकता है?
<laughs> शायद मुझे बहुत सारे भक्त ये प्रश्न पूछ के याद दिला रहे हैं कि you have to become intense. <laughs> Okay, so intense भक्ति, तीव्र भक्ति, इसके बारे में बहुत सारी जगह पे उल्लेख आता है श्रीमद् भागवतम में, भगवद गीता में। तो एक चीज़ जो बार-बार दोहराया गया है और मैं भी नो, शायद मैंने दो तीन बार कहा भी इसमें कि हमें ऐसे भक्तों का संग करना चाहिए जो तीव्रता से भक्ति कर रहे हैं। और ऐसे बहुत सारे भक्त हैं ISKCON में जो बहुत अच्छी तरह भक्त कर रहे हैं, भक्ति कर रहे हैं। आप देखेंगे कि उनको ज्यादा भौत-, भौतिक चीजों में आसक्ति नहीं होगी, उनको बस भगवान को पाना है, बस भगवान की सेवा करनी है। जब ऐसे भक्तों का संग करेंगे हम, उनसे सुनेंगे, उनसे प्रेरणा लेंगे, तो ऑटोमेटिकली हमारा फेथ भी बढ़ेगा। और दूसरा चीज मैं यहाँ कहना चाहूंगा कि, अ, जो भक्ति का अनुभव है, एक्सपीरियंस ऑफ भक्ति, ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो मैकेनिकली अगर हम भक्ति कर रहे हैं, जैसे जप कर रहे हैं, बस एक हाथ में मोबाइल पकड़ा है और फिर दूसरे हाथ में बीड बैग है, तो मोबाइल जप कर रहे हैं या मूवी जप कर रहे हैं या गॉसिप जप कर रहे हैं, तो अगर ऐसा कुछ जप कर रहे हैं हम, तो हमें कभी भी भक्ति में कोई अनुभव नहीं होने वाला, हम्म। क्योंकि वी आर डूइंग मल्टीटास्किंग। और आपसे ये कहना चाहूंगा कि भगवान कृष्ण ऐसे पर्सनालिटी है जिनको एक्सक्लूसिव अटेंशन की जरूरत पड़ती है। He always want exclusive attention.
hmm.
And अरे वो तो सेलिब्रिटी है ना फाइनली। सोचिए अगर आपके सामने ऐसा कोई सेलिब्रिटी बैठा है और मतलब वो, वो भी मनपसंद सेलिब्रिटी और आपसे बात कर रहा है, तो ऐसे तो कभी नहीं होगा कि आप यहाँ वहां देख रहे हैं या मोबाइल पकड़े हुए।
<chuckles>
You will be all one pointed, you will be just seeing that person. और यहाँ सेलिब्रिटी के सारे सेलिब्रिटीज के सेलिब्रिटी भगवान कृष्ण हर दिन हमें अपना दर्शन देने आ रहे हैं, अपना अपना एसोसिएशन देने आ रहे हैं। और तभी जब हम जप नहीं कर पाते प्रॉपरली तो अनुभव नहीं होगा। और जब तक कृष्ण अनुभूति नहीं होगी तब तक यू नो मुश्किल है, तब तक मुश्किल है भक्ति में इंटेंस होना। तो प्रोसेस क्या है? Process is do things as it is told, जैसे कहा गया है वैसे करना है। जैसे प्रभुपाद जी जो हमारे अंतर्राष्ट्रीय कृष्ण भावनामृत संघ के संस्थापक आचार्य हैं, वो क्लियरली कहते हैं कि क्या करना चाहिए जप के समय। जब यू नो यू स्पीक, उच्चारण कीजिए और सुनिए, उच्चारण कीजिए सुनिए, that's it, you have to speak and you have to hear. लेकिन हम इसके अलावा बहुत सारी चीजें और ऐड कर देते हैं उसके साथ। So if you just follow the acharya, अगर आप आचार्य के वाणी को फॉलो करेंगे, ऑटोमेटिकली क्या होगा, अनुभव होगा हमें, yes bhakti works. And you will see, ये जो हर दिन जो हम प्रैक्टिस करते हैं, डे टू डे जो प्रैक्टिस है हमारा, taking shelter of the Lord, भगवान की भक्ति करके भगवान का जो शरण लेते हैं हम, शेल्टर लेते हैं, ये जब हम अच्छे से प्रैक्टिस करते हैं, जो क्रिटिकल सिचुएशन होता है ना, उस समय जो स्पाइक होती है लाइफ में, लाइफ में हमेशा स्पाइक नहीं होती, कभी-कभी स्पाइक आ जाती है, तो during that spike we will be able to take shelter of the Lord. और जब हम शेल्टर लेंगे उस स्पाइक के टाइम पे, उस क्रिटिकल टाइम पे, जो फेथ बढ़ता है भगवान में, that is next level. You you will feel that yes Lord is there and I can experience his presence. तो जिस दिन ये सब अनुभव होगा, और ये, ये कुछ बड़ी चीज नहीं है, you can just get it, anyone can get experience of bhakti of Lord अगर हम प्रोसेस ठीक से फॉलो करें। हम्म। क्योंकि देखिए पूरा जो भक्ति है इट्स अ प्रोसेस। तो अगर ये science, basically it's a science, अगर ये प्रोसेस ठीक से फॉलो करेंगे आउटपुट तो वही है, same output which has been, which people have been getting from many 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 decades, from many many centuries. तो सेम हमें भी मिलेगा experience, why will not get. बस मेरा आंसर यही होगा कि प्रोसेस ठीक से फॉलो कीजिए, देखिए कि आप ठीक से जप कर पा रहे हैं, देखिए कि आप श्रवण कर पा रहे हैं कि नहीं, आपके पास एक्सक्लूसिव टाइम है श्रवण करने के लिए, पठन करने के लिए एक्सक्लूसिव टाइम है कि नहीं। If you are able to get it and if you are able to associate with intense devotees, then automatically your faith in Krishna will increase. Hare Krishna.
जी, जी। बहुत-बहुत धन्यवाद। समय की मर्यादा को ध्यान में रख के बहुत संक्षिप्त में अ, 2 प्रश्न आए हैं, उसको लेना चाहूँगा और सेकंड लास्ट प्रश्न है आज का वो ये है।
Yes.
गौतम जी का प्रश्न है, daily I chanting 2 mala, leave only garlic mushroom और I too much try but one thing I not able to leave chewing tobacco, tell me solution दी। ये इन्होंने कांदा लहसुन भी छोड़ दिया है, मशरूम भी नहीं खाते हैं, जपा भी कर रहे हैं दोबारा, बट जो तंबाकू खाने की <laughs> आदत है वो थोड़ा छोड़ नहीं पा रहे हैं और उनमें उनको दिक्कत हो रही है, तो आप क्या मार्गदर्शन देंगे इनको, कैसे छोड़ें?
अरे मैं तो यही कहना चाहूँगा, तंबाकू तो कुछ नहीं है, यहाँ तो लोग ड्रग्स लेते हैं और जो ड्रग्स लेते हैं वो छोड़ पाए हैं, तो आप तो श्योरली छोड़ पा सक-, छो-, छोड़ सकते हैं, इजीली छोड़ सकते हैं। बस ये है कि जो आप जप करें थोड़ा आप जप बढ़ाइए, 2 से 4 कीजिए। और मैं ये प्रश्न आपसे पूछना चाहूंगा तो आप खुद उत्तर दीजिए कि आप कितने बार जाते हैं मंदिर, न भग-, न भगवान कृष्ण का दर्शन करने, उनके बारे में सुनने, कितने बार जाते हैं? तो एटलीस्ट सप्ताह में 1 या 2 बार जाना चाहिए। और थोड़ा कीर्तन में डांस कीजिए अच्छे से, कीर्तन कीजिए, प्रसाद लीजिए। और भगवान के जब दर्शन करने जाते हैं तो भगवान को कहिए, मैं कई बार मेरे प्रवचन में कहता हूँ कि भगवान के सामने जाकर एकदम नंगा हो जाइए, नॉट फिजिकली बट मेंटली। <laughs>
<laughs>
तो बोलिए भगवान को कि what is that you are facing, बोलिए भगवान को मैं नहीं छोड़ पा रहा हूँ तंबाकू, बहुत अच्छा लगता है मुझे। और आप देखेंगे कि अगर आप में सिंसियर डिजायर है तो भगवान आपकी मदद करेंगे। मैंने खुद देखा है, जो लोग ड्रग्स ले, ले रहे थे वो ड्रग्स छोड़ दिए, जो चेन स्मोकर्स थे वो स्मोकिंग छोड़ दिए। आपको तो टोबैको तो कुछ नहीं है, एकदम it's easy, easy to give up. So all the best, I will also pray for you. Hare Krishna.
जी, जी, डेफिनेटली। अ, अगले प्रश्न पे जाएंगे जो आज का अंतिम प्रश्न होगा। श्रीवास्तव जी का प्रश्न है, Hare Krishna, what will make Krishna unhappy और angry on devotees, I mean for which mistake? कौन सी ऐसी गलतियां हैं जिस पे भगवान नाखुश होते हैं और भगवान को क्रोध आता है?
भगवान, पहली बात तो भगवान है सच्चित आनंद, वो हमेशा खुश रहते हैं और हम कितना भी कुछ भी मिस्टेक करें उनके प्रति, भगवान उसको ज़्यादा सीरियसली नहीं लेते। तो भगवान एक माँ जैसे है ना, अगर हम माँ के गोदी में अगर टट्टी करें तो माँ माँ को कुछ लगेगा नहीं ना, she will in fact just clean us, give us bath, अच्छे स्नान करा के स्वच्छ कर देगी हमें। तो सिमिलरली तो भगवान कृष्ण तो हमारे माँ जैसे हैं, तो उनके प्रति जो भी हम करते हैं, ऑब्वियसली बाय मिस्टेकली, अनविलिंगली जो भी हम अपराध करते हैं, भगवान उतना सीरियसली नहीं लेते। तो इसका मतलब ये नहीं कि हम विलिंगली जाके अपराध करें, तो अनविलिंगली बाय मिस्टेकली जो करते हैं दैट्स ओके। बट भगवान कृष्ण को एक चीज जो है जो पसंद नहीं आती वो है जब उनके भक्तों के प्रति जब हम अपराध करते हैं, या किसी भक्त को जाके हम ऑफेंड करते हैं, या किसी भक्त को ब्लास्फीम करते हैं, भला बुरा कहते हैं, तो वो भगवान कृष्ण को पसंद नहीं। तो भगवान कृष्ण अपने आप अपने, अपने लिए ले लेंगे सारे अपराध, he will accept, he will bless you also, no problem.
हुँ।
But then जब भक्तों को हम अपराध करते हैं, भक्तों, भक्तों के प्रति अपराध करते हैं, तो भगवान उसको एक्सेप्ट नहीं करते। तो ये जो चीज है भगवान को थोड़ा सा गुस्सा दिलाती है। यस, हरे कृष्णा।
जी, बहुत-बहुत धन्यवाद प्रभु जी। अ अ, आज अभी अ, समय की मर्यादा है, इसके लिए हमें रुकना पड़ रहा है। Otherwise by seeing your charm, भक्ति का जो आपका रस है, आपकी अ, आभा जो है, आपकी जो मुखमंडल पे जो आपका हास्य है, उससे आपको छोड़ के जाने का मन नहीं करता है, क्योंकि मैं समझ सकता हूँ कि किस प्रकार से आपका जो अध्ययन है, शास्त्रों पे जो आपकी अ, श्रद्धा है, भगवान के प्रति आपका विश्वास है, किस प्रकार से आपने अपने जीवन में ऐसे-ऐसे अहम अ, चुनाव किए हैं, ऐसे चयन किए हैं और अपने आप को समर्पित किया है, वो सारे फल स्वरूप आपकी पर्सनालिटी में, आपके अध्ययन में, आपके नॉलेज में निखर रहे हैं और उसी के कारण बहुत सारे लोगों को इससे लाभ हो रहा है। तो भगवान से बस वही प्रार्थना है, आप ऐसे ही हँसते रहे, मुस्कुराते रहे और भगवत भक्ति का प्रचार करते रहे। आपका स्वास्थ्य अच्छा रहे और जिस भी प्रकल्प में आप नियोजित किए गए हैं, वहाँ पर आपको बहुत सारी सफलता मिले और बहुत सारे लोगों को आप भक्ति के मार्ग पर ला सके। हमसे जुड़ने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद प्रभु, समय निकालने के लिए, और इसी आशा के साथ कि फ्यूचर में कभी आपसे फिर मुलाकात होगी कोई और मुलाकात में, और हम यहाँ पर अ, हर जो यहाँ पे अतिथि आते हैं और उन्हें हमारे अ, प्रोग्राम की ओर से एक विशेष उपहार दिया जाता है, जो राधा नाम, राधा रानी के नाम का एक अंकित एक पिलो है, जो सरल होम हमारे मीडिया पार्टनर है, उसकी तरफ से जो आप तक पहुँचा दिया जाएगा। इसकी भेंट को स्वीकार कीजिएगा और हमें भी आशीर्वाद दीजिएगा कि आपने जो कुछ भी कहा है उसे हम अपने जीवन में उतार सकें और एक भक्तिमय जीवन व्यापन कर सकें। बहुत-बहुत धन्यवाद प्रभु हमसे जुड़ने के लिए। हरे कृष्णा।
हरी हरी, बहुत धन्यवाद, आपने मुझे इनवाइट किया और टॉलरेट किया। <laughs> I hope you know I could do justice you know for this entire show.
<laughs>
बहुत बहुत धन्यवाद प्रभु, धन्यवाद। हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा।
तो दर्शकों देखा आपने, एक व्यक्ति जिसके जीवन में glamour ही glamour था, बहुत कुछ बन सकता था, आज कोई सेलिब्रिटी होते बड़े, पर उसने सारा सब कुछ जो है वो छोड़ दिया उस सेलिब्रिटी के लिए जो सेलिब्रिटी के भी सेलिब्रिटी हैं। और जी हाँ, भगवान कृष्ण जो है वो सर्वाकर्षक हैं और उनका नाम ही कृष्ण है जो सबको हर लेते हैं, इनका मन भी हर लिया। तो वैसे सेलिब्रिटी, वैसे रसों के पीछे अगर आप जाएंगे, भक्ति का जो रस है वो सारे रस को, इस संसार के सारे रस को, जो संसार है वो असार है, पर फिर भी हमें लगता है कि इसमें सार है क्योंकि उसमें कुछ रस है, वो सारे रसों को निकाल कर आपको भक्ति के रस का अगर चस्का लग गया तो आपको ये सारा संसार नीरस लगेगा। तो उसके लिए आवश्यक है कि हम भगवत गीता पढ़ें, भक्तों से जुड़े और उनसे मार्गदर्शन लेकर अपना जीवन यापन करें और हमेशा ये याद रखें, और ये हमेशा याद रखें कि मृत्यु, मेरी माँ भी कहती है कि दिन में एक बार मृत्यु को याद करें, नकारात्मक रूप से नहीं बट सकारात्मक रूप से। जैसा प्रभु जी ने बताया कि हमें हमारी डेथ की जो है, जो एग्ज़ाम है फाइनल, उसका प्रिपरेशन करना है। तो भगवान को याद कर कर उसे एक बार याद रखें और अपने कार्य को करते रहें। अगर अवसर मिला तो आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, भक्ति करते रहिए और, और लोगों को भी भक्ति के मार्ग पर प्रेरित करते रहिए। वैसी शुभकामनाओं के साथ आपसे विदा लूंगा। अवसर मिला तो आपसे फिर मिलूंगा। हरे कृष्णा।